तो मंडल के दौर में भी हिंदुत्व के जो सबसे एग्रेसिव नेता थे, फॉलोअर नहीं, वो पिछड़े वर्ग से आते थे। तो पहला ये कहना कि हिंदुत्व ब्राह्मणिकल है, ये एक कंस्ट्रक्ट है।
एक नारा दिया जाता है, मिले मुलायम काशीराम, हवा में उड़ गए जय श्री राम।
जय श्री राम। तो ये हिंदुत्व का स्वरूप ब्राह्मणिकल है, ये हिंदुत्व के लोग नहीं कह रहे हैं, ये वो कह रहे हैं जो हिंदुत्व के विरोधी हैं।
नमस्ते आप सभी को। आज हमारे टीएचसी टॉक्स के जो गेस्ट हैं, आप श्रीमान सज्जन जी, Sajjan Kumar जी, आप जेएनयू से पॉलिटिकल साइंस में पीएचडी हैं, पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं। Twitter पे आपने जो बायो डाला है उसमें अपने आपको खुद को रोमिंग रिसर्चर कहते हैं, always on the ground since 2010 and aspiring arm chair intellectual. The Hindu Indian Express में आपके टाइम टू टाइम आर्टिकल्स आते रहते हैं। अभी आपकी रिसेंटली एक बुक आई है पॉलिटिकल साइंस में, Maya Modi Azad, Dalit politics in time of Hindutva.
Hindu.
स्वागत है आपका हमारे podcast में।
धन्यवाद।
कैसे हैं आप?
जी बढ़िया।
तो सबसे पहले तो ऑब्वियस सा क्वेश्चन आपकी किताब के कवर से हमने कल डाला भी था, तो कुछ लोगों ने उस पर पूछा, कमेंट किया कि माया modi तो एक बार को समझ में आता है, बट azad, तीनों को आपने क्या एक साथ रखा है? ये किताब का जो टाइटल है आपका, वो आपने ऐसा क्या सोच के रखा?
देखिए, ये सवाल जब हम लोग लिख रहे थे किताब, तो उस समय बाकी लोगों के भी जहन में आ रहा था कि भाई mayawati तो कई बार मुख्यमंत्री रही हैं, modi जी उनका भी एरा है, उसके साथ आप एक चंद्रशेखर azad जो भीम आर्मी का है उसको, उसकी तुलना कैसे कर सकते हैं? तो इसका अगर संदर्भ देखें तो संदर्भ ये है कि ये जो किताब है, आज की तारीख में, आज के समय में जो dalit पॉलिटिक्स है या dalit विमर्श है, जो dalit डिस्कोर्स कहते हैं, हर विमर्श की तरह dalit विमर्श में भी एक नया, नई पीढ़ी का आना हुआ है, न्यू जनरेशन का आना हुआ है। तो हमने इस किताब में जो dalit पॉलिटिक्स है, जो dalit डिस्कोर्स है, उसको dalit की जो नई जनरेशन है और उसके dalit के पुराने जनरेशन, उसमें क्या-क्या कंटिन्यूटी है, क्या-क्या चेंजेज हैं, लीडरशिप में भी क्या-क्या चेंजेज हैं, उसके लिहाज से देखा है। तो उस लिहाज से हमने देखा कि mayawati जी हैं, पहले वाली बात नहीं है, लेकिन फिर भी अभी उनका एक कोर वोट बचा हुआ है। उसी कोर वोट के नए क्लेमेंट के तौर पे या दावेदार के तौर पे कि हम अम्बेडकराइट या मान्यवर काशीराम की लेगेसी ज़्यादा अच्छी तरीके से चला सकते हैं, चंद्रशेखर azad और भीम आर्मी भी आए हैं। तो इन दोनों में एक तो पीढ़ी का अंतर है, और dalit मासेज में अगर आप जाएंगे तो दोनों की एक्सेप्टेबिलिटी है, लेकिन एक्सेप्टेबिलिटी क्या है? एक चुनावी हिसाब से रिलीवेंट है। बीएसपी का कोर वोट जो अभी भी तेरह परसेंट आया वो बचा हुआ है। तो जब उनको वोट देना होता है, खासकर मैं जो जाटव और जो बाकी उनके चमार जाति के लोग हैं उनके बीच की बात कर रहा हूं, जिसे चंद्रशेखर azad भी आते हैं, तो जब चुनाव की बात आती है तो बहन जी आ जाती हैं, और जो प्रोटेस्ट और मूवमेंट की बात आता है तो चंद्रशेखर azad आ जाते हैं। चंद्रशेखर azad चुनावी राजनीति में फेल हो जाते हैं, बहन जी प्रोटेस्ट में नहीं, एजिटेशन में नहीं जाती। तो इस हिसाब से चंद्रशेखर azad को साथ में लाने का ये मतलब नहीं है कि इनकी जो प्रभाव है वो mayawati या प्रधानमंत्री modi के बराबर है, लेकिन dalit समाज की हिंदी पट्टी में जो नई पीढ़ी है उसके बीच में जो प्रोटेस्ट की और मूवमेंट की राजनीति है उसमें निश्चित तौर पे एक आइकन है और इनकी स्वीकार्यता है। तो हम लोगों ने उस जनरेशनल चेंज जो dalit पॉलिटिक्स में हुई उसका लार्जर पॉलिटिक्स में क्या इंपैक्ट है उसको चूंकि हमने इस किताब में बहुत ही अच्छे से दर्शाया है और इसीलिए इसको हमने माया, modi और azad का नाम दिया है।
तो अब जैसे जो आपकी ये किताब है ये देखें तो उत्तर प्रदेश में dalit पॉलिटिक्स के इर्द गिर्द रिवॉल्व करती है, वो काशीराम, mayawati साहब सब ट्रेस करते हुए रावण तक पहुंचते हैं।
जी।
फिर अपनी किताब में ही आप लिखते हैं जैसे dalit जो शब्द है, आजकल हम देखते हैं पॉलिटिक्स में चाहे हर जगह dalit शब्द बड़ा ट्रेंडी हो आज की डेट में, हर जगह यूज होता है।
जी।
और आपने किताब में लिखा है कि Dalit is an identity created in post independence India, it did not exist during Ambedkar's time.
या
तो ये जो dalit वर्ड है इसके ओरिजिन और इसके मीनिंग के बारे में थोड़ा बताएं।
देखिए, ये बहुत ही अच्छा सवाल है और थोड़ा सा इस पे आ, मैं समय लूँगा चूँकि dalit शब्द की जर्नी क्या है, पॉलिटिकल और सोशल जर्नी। तो जैसा कि ये है कि आ, जो अंग्रेजों ने तो डिप्रेस्ड क्लासेस कहा, जिन्हें आप dalit कहते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन ने उसे शेड्यूल्ड कास्ट कहा। तो ये कोई लीगल या कॉन्स्टिट्यूशनल लैंग्वेज नहीं है। अभी भी जो आप कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से देखें तो वो शेड्यूल्ड कास्ट है। कॉलोनियल टाइम में वो डिप्रेस्ड क्लासेस थे। गांधी जी जिनका सबसे ज्यादा प्रभाव था, और जब उन्होंने पॉलिटिकल के साथ सोशल प्रॉब्लम्स को भी एड्रेस किया तो उन्होंने उन्हें हरिजन कहा। तो सबसे जो पॉपुलर टर्म जैसे आज आप dalit देख रहे हैं, उस समय में हरिजन था, आज भी है। अब आजादी के बाद क्या होता है कि महाराष्ट्र में dalit वर्ग जो ambedkar और अम्बेडकराइट फिलॉसफी में काफी आगे बढ़ते हैं, उन्होंने कहा कि ये जो हरिजन शब्द है ये पैट्रोनाइजिंग शब्द है। पैट्रोनाइजिंग मीन्स जो एक नॉन dalit है वो हमें नाम दे रहा है।
बी आर ambedkar ने कहा।
तो उन्होंने नहीं, उन्होंने नहीं कहा, उनके अनुयायियों ने कहा। और उन्होंने महाराष्ट्र के मराठी सांस्कृतिक, लिंग्विस्टिक और वहां के सामाजिक ताना बाना से dalit शब्द को निकाला। dalit मतलब जो दबा हुआ है या जिसे दबाया गया है। तो आमतौर पे यह माना जाता है कि ये महाराष्ट्र की जो dalit लिगेसी है उसका देन है, वो पॉपुलर हुआ और धीरे धीरे पूरे देश में, मीडिया में, एकेडमिया में फैलता गया कि हरिजन से dalit का शिफ्ट ये भी है कि अब dalit जो है उनका ये आर्गुमेंट है, वो गांधी या जो ब्राह्मणवादी जो व्यवस्था है, आप किसी भी पार्टी में हो, उनके पैट्रोनेज में नहीं रहेगा, वो अपनी आइडेंटिटी खुद बनाएगा, ऑटोनमस dalit पॉलिटिक्स।
ठीक, जैसे सबअल्टर्न हिस्ट्री वाला स्कूल भी चला।
बिल्कुल। लेकिन अगर आप सही में देखें तो आपको आश्चर्य होगा कि आजादी के पहले एक बहुत ही महाकाव्य है जो रामधारी सिंह दिनकर ने लिखी है, रश्मि रथी। उसमें dalit शब्द का प्रयोग पोस्ट इंडिपेंडेंस के पहले आ चुका है
और वो तो फिर
और वो कर्ण के लिए dalit कह रहे हैं। सो dalit शब्द का प्रयोग पहले भी साहित्य में, हिंदी पट्टी में, बाकी जगह में भी था, लेकिन उसका प्रयोग एक खास वर्ग या जाति के लिए नहीं था। उसका प्रयोग था कोई भी जो अपने समय के संरचना से जो वो डिजर्व करता है उसको डिनाई किया जाता है, dalit है।
वो dalit का
लेकिन बाद में ये महाराष्ट्र की जो dalit विमर्श है वो काफ़ी असर्टिव थी, काफ़ी एग्रेसिव थी, मीडिया में, एकेडमिया में उनका काफ़ी प्रभाव था। बहुत सारे फॉरेन स्कॉलर्स आए, नियो बुद्धिस्ट डिस्कोर्स आया। इन लोगों ने हरिजन शब्द जो गांधी की जो एक प्रारूप था सामाजिक समस्या को एड्रेस करने का, जिसके नेता जगजीवन राम थे, उसको काउंटर करने के लिए हरिजन की जगह dalit शब्द का प्रयोग किया। अंतिम बात, लेकिन फिर भी आप पूरे यूपी में जाएं और कोई भी अभी जाके फील्ड वर्क कर सकता है, आज भी जो जाटव या चमार बस्तियां हैं उन्हें गैर जाटव गैर चमार जातियां आज भी हरिजन बस्ती और हरिजन कहते हैं। और सेल्फ जो उनका रेफरेंस है, जो जाटव और चमार dalit है, उनका भी अगर आप एलिट्स को छोड़ दें हिंदी पट्टी में, तो उनका भी खुद के लिए जो टर्म यूज किया जाता है उसमें हरिजन शब्द की बाहुल्यता है। लेकिन चूंकि हम लोग एनालिसिस में हैं, राइटिंग में हैं, तो dalit शब्द एक आजकल काफी प्रभाव रखता है, इसलिए हम उसे यूज करते
यूज करते हैं।
एक जैसे जब मैं आपकी किताब पढ़ रहा था तो आपने किताब में लिखा है भी, उस पर हम आगे डिटेल में आएंगे भी, तो वो कुछ कुछ वही जो एक कॉन्सेप्ट है सबल्टर्न हिंदुत्व।
जी।
और जब बंगाल का विधानसभा चुनाव चल रहा था पिछला, तो उस टाइम पे ये थोड़ा और Twitter पे trend हो रहा था।
जी। जी।
तो वहां मैंने किसी का ट्वीट देखा था, तो उन्होंने कहा था कि दिस वर्ड इज एमफिल या पीएचडी की थीसिस में सज्जन जेएनयू का ये है। तो पहले तो इस वर्ड के क्या नाम कॉइन आपने किया इसको, और ये सबल्टर्न हिंदुत्व से आपका क्या मतलब है?
देखिए, जब हम नैरेटिव के लड़ाई की बात करते हैं और खासकर आज के तत्कालीन भारत में, तो आप देखेंगे नैरेटिव की लड़ाई में हिंदुत्व जो है वो एक बहुत बड़ा कैटेगरी है, विमर्श है, जिसके पक्ष में समाज झुकता हुआ दिखता है और उसके विपक्ष में एक तबका दिखता है। और एकेडमी और मीडिया में तो इस पे एक इंटरनेशनल लाइन खींची हुई है। कॉमन सेंसिकली अभी कुछ साल पहले तक ये माना जाता था कि हिंदुत्व जो है उसका मतलब है कि एक ऐसी विचारधारा जो ब्राह्मणवादी व्यवस्था को आगे बढ़ाती है, इसमें सवर्ण जातियों का दबदबा रहता है, उनके हितों को साधने का एक तरीका है, और जो पिछड़ी दलित और आदिवासी समाज का एक असर्शन है उसको डिनाई करने का एक तरीका है। और यह भी तर्क दिया जाता है, जो हिंदुत्व विरोधी पक्ष है, कि 90 अर्ली नाइन्टीज में जब मंडल कमीशन और मंडल का विमर्श आया तो उसको पलटने के लिए हिंदुत्व का विमर्श आया। मंडल चूंकि पिछड़ों के लिए था तो जो हिंदुत्व है वो अग्रों के लिए हो गया। ये एक एकेडमिक्स में, मीडिया में एक पॉपुलर नैरेटिव है। इसका कारण क्या है? क्योंकि अभी तक हम हिंदुत्व को ये मानते हैं कि हिंदुत्व बेसिकली जो वी डी सावरकर हैं, विनायक दामोदर सावरकर, जिन्होंने सबसे पहले इस टर्म को क्वाइन किया, इस कॉन्सेप्ट को यूज किया हिंदुत्व, और किताब लिखी 1925 के आसपास, अगर मुझे एग्जैक्ट पब्लिकेशन याद है, तो उसको उनसे जोड़ा गया कि सावरकर चितपावन ब्राह्मण है और इसलिए वो उसी तरह की बात कर रहे हैं, उनका विमर्श। लेकिन आप वास्तविकता देखिए, 1990 में भी जब मंडल का डिस्कोर्स चल रहा था तो मंदिर का डिस्कोर्स आया, हिंदुत्व का डिस्कोर्स आया। उसमें फ्रंट से कौन लीड कर रहा है?
और जहाँ पे ये घटना हो रही है, आप यूपी को केंद्र ले, यूपी में उस समय मुख्यमंत्री कौन है बीजेपी के और हिंदुत्व के एग्रेसिव फेस कल्याण सिंह, वो पिछड़े समाज से आते हैं। उस समय बजरंग दल का ऑल इंडिया प्रेसिडेंट कौन है? विनय कटियार, वो कुर्मी है, पिछड़े वर्ग से आते हैं। फायर ब्रांड महिला नेत्री उमा भारती पिछड़े वर्ग से आती हैं। जो नवासी में अगर आप पीछे जाएँ, जो मंदिर का शिलान्यास किया गया वो बिहार के दलित वर्ग से आते हैं। तो इस तरीके से अगर आप देखें तो मंडल के दौर में भी हिंदुत्व के जो सबसे एग्रेसिव नेता थे, फॉलोअर नहीं, वो पिछड़े वर्ग से आते थे। तो पहला ये कहना कि हिंदुत्व ब्राह्मणिकल है, ये एक कंस्ट्रक्ट है। ये वो लोग कह रहे हैं जो हिंदुत्व को बाहर से देख रहे हैं और उसके विरोध में उसकी व्याख्या कर रहे हैं। वास्तविकता यह है कि ब्राह्मण इसका एक कोर एलिमेंट है, लेकिन सबल्टर्न जो है वो ज्यादा एग्रेसिव, ज्यादा असर्टिव और ज्यादा लीडरशिप में है, और वो किसी ब्राह्मणिकल इन्फ्लुएंस में नहीं कर रहा है।
हिंदुत्व के
उसकी अपनी सोच है, अपनी कमिटमेंट है। क्योंकि भारत में जो धार्मिकता है वो शास्त्र सम्मत धार्मिकता नहीं है, हमारा लोक सम्मत धार्मिकता है, फोक रिलीजियोसिटी है, पॉपुलर रिलीजियोसिटी है। और पॉपुलर रिलीजियोसिटी में आप देखेंगे जो सबल्टर्न कम्युनिटी है उसकी बहुत ही गहरी पैठ है। तो ये मानना कि हिंदुत्व रिलीजन की बात करता है वो ब्राह्मणिकल है और इसलिए OBC, दलित और आदिवासी सेकुलरिज्म का लेगा और रिलीजन का, तो आप तो ना तो धर्म समझ रहे हैं ना धर्म का सामाजिक और राजनीतिक स्वरूप समझ रहे हैं। तो पहला तो ये बात है कि हिंदुत्व के बीच में एक बड़ा जो तबका है वो पिछड़ों का है, दलितों का है, आदिवासियों का है, और वो नेतृत्व के पोजीशन में है। दूसरी बात, जब ये तो अर्ली नाइंटीज की बात होगी, बाद में आप देखेंगे कि धीमे धीमे जो आप बीजेपी का विस्तार होता और हिंदुत्व का विस्तार होता और उन मुद्दों का आप कहते हैं काउ विजिलेंटिज्म है, सब कुछ है, एक समय के लिए उस घटना को हम मान भी लें, आप हर जगह उठा के देख लें जो गौ रक्षक या सारे इस तरह के सवालों को लेके जो एक मूवमेंट आ रहा है, उसमें जो लोग हैं वो किस समाज के तबके से आ रहे हैं, जो कांवड़ यात्रा आ रहा है वो किस समाज से आ रहे हैं, जो महाकुंभ में एक आप देखेंगे कि बहुत बड़ा एक हिस्सेदारी बढ़ रहा है वो किस समाज से है।
इनकी जाति क्या है?
और ये सब वो लोग हैं जो कहीं भी ब्राह्मणिकल इन्फ्लुएंस या प्रभाव में नहीं है। जो कहा जाता है कोऑप्शन है, ब्राह्मणिकल हेजेमोनी है, फॉल्स कॉन्शियसनेस है, मतलब मार्क्सिस्ट टर्मिनोलॉजी में तमाम तरह की व्याख्या है। क्योंकि वही दलित, वही पिछड़ा, वही आदिवासी अपने अधिकारों को लेके बिल्कुल सजग है, चाहे वो आरक्षण का विमर्श हो या कहीं भागीदारी को। अब modi जी के आने के बाद क्या हुआ है, 2013 से जब उनका अनाउंसमेंट हुआ, जब गुजरात से उनका अखिल भारतीय एक आ, आ, प्रोजेक्शन होता है, उसके बाद से आप देखेंगे कि हिंदुत्व का एक नया वर्जन जो पहले से आ रहा था, नब्बे से ही, मंडल के समय से ही था कि पिछड़ों का नेतृत्व में सबसे सबल था, लेकिन आप देखें कि बीजेपी की तमाम जगह जो चीफ मिनिस्टरशिप है, 2014 के पहले की बात हम कर रहे हैं, 2000 के बाद लेट नाइन्टीज और अर्ली 2000 से गुजरात में नरेंद्र मोदी जी मुख्यमंत्री हैं, मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान जी हैं, ठीक है। उसी तरीके से आप देखें तो साउथ इंडिया में येदियुरप्पा हैं, और इस तरीके से तमाम जगह मध्य प्रदेश में उमा भारती भी हैं, गौड़ भी हैं। तो बहुत सारे सबल्टर्न कम्युनिटी के लोग ऑलरेडी बीजेपी के रीजनल क्षत्रप की तरह इमर्ज हो चुके हैं और वो चेहरा बने हुए हैं। चौदह के बाद क्या होता है कि आप हिंदुत्व का स्वरूप देखेंगे तो उसमें पायलट की पोजीशन पे, लीडरशिप की पोजीशन पे, रिचुअल सेंट्रिक हिंदुइज्म नहीं, हिंदुत्व जो एक रिलीजन का पब्लिक असर्शन है, उसमें जो नेतृत्व की जो बागडोर है वो पिछड़ों के हाथ में आ गई है। और पिछड़ों के हाथ में मंडल के समय से शुरू हो चुका था, जिन्हें आप OBC कहें, ट्राइबल्स में भी हो चुका था। उसके बाद आप देखेंगे कि धीरे धीरे दलितों में भी, दलित पट्टी में भी, अलग अलग वर्गों में हिंदुत्व की तरफ एक आकर्षण होता है। और वो आकर्षण जो है केवल फैसिनेशन नहीं है या केवल कोई कैलकुलेशन नहीं है, या केवल इसलिए नहीं है कि उनको आप कुछ लालच दे के ला रहे हैं, वो उनके अंदर का एक अपना एक जागरूकता है जिसमें वो यहाँ पे आ रहे हैं और आने के साथ लीडरशिप पोजीशन एक्वायर कर रहे हैं। और इस तरीके से आप देखेंगे कि हिंदुत्व के विमर्श में सामाजिक स्वरूप अगर आप देखें नेतृत्व का, तो ये OBC और दलित डोमिनेटेड है, सबल्टर्न डोमिनेटेड है, ना कि ब्राह्मण डोमिनेटेड है या ब्राह्मणिकल डोमिनेटेड है।
तो जो ये मार्क्सिस्ट लोग रोते रहते हैं कि ब्राह्मणवाद बढ़ रहा है, ये बढ़ रहा है, वो बढ़ रहा है, तो वो फिर झूठ है वो तो।
देखिए, मार्क्सिस्ट लेफ्ट लेफ्ट के डिस्कोर्स के साथ सबसे बड़ी उनका ये स्ट्रेंथ भी है और उनका ये सबसे बड़ा
वीकनेस भी है।
लिमिटेशन भी है कि वो खुद को तो डिफाइन करते ही है कि हम क्या है, what is left, what is liberal. वो ये भी डिफाइन करते हैं कि what is right, what is Hindutva. तो ये हिंदुत्व का स्वरूप ब्राह्मणिकल है, ये हिंदुत्व के लोग नहीं कह रहे हैं,
लेफ्ट वाले कह रहे हैं।
ये वो कह रहे हैं जो हिंदुत्व के विरोधी हैं। तो आप जैसे ही किसी को ब्राह्मणिकल कहते हैं वैसे ही आप उसकी तरफ एक गिल्ट इंट्रैप करते हैं। ये एक पावर मूव है। आप हिंदुत्व के विमर्श के सारे चेहरों को आप देख लीजिए, उनका समाज, सामाजिक पृष्ठभूमि देख लें, आपको दो मिनट में पता लग जाएगा। अखिल भारतीय स्वरूप में तमिलनाडु के प्रेसिडेंट जो एक दलित हैं, वहां से लेके प्रधानमंत्री जो पिछड़े से आते हैं, वहां से लेके तमाम तरह के जो पावरफुल मिनिस्टर हैं, धर्मेंद्र प्रधान हैं, भूपेंद्र यादव हैं, और इस तरीके से तमाम इस तरीके के चेहरे जो अभी कर रहे हैं। यही नहीं, जितना टिकट दिया जाता है, जितने ऑर्गेनाइजेशन में प्राइम पोजीशंस हैं, आप सारे में उठा के देख लें और इसको कंपेयर करें केवल कांग्रेस से नहीं बल्कि OBC और dalit सेंट्रिक पार्टीज से भी, आपको दिख जाएगा बीजेपी में कितना ज्यादा सबअल्टर्न शेयर है ऑर्गेनाइजेशन में, पार्टीज में, लीडरशिप में और वैचारिक तरीके से आपको बिल्कुल सामने दिख जाएगा।
पार्टी टिकट्स में।
आप एक एनालिसिस करें कि जो हिंदुत्व का स्वरूप है अभी वो सबअल्टर्न डोमिनेटेड है और इसी कारण ये ज्यादा असर्टिव है और इसी कारण जो आज का हिंदुत्व है वो 1925 के सावरकर का हिंदुत्व नहीं है। तो सबअल्टर्न हिंदुत्व जो है वो सावरकराइट हिंदुत्व से अलग है, ये सबअल्टर्न डोमिनेटेड है, सबअल्टर्न लेड है और ये जो अग्री जातियां हैं उनका विरोध नहीं करता है, वो भी इसके साथ है, लेकिन जो ज्यादातर नेतृत्व है वो सबअल्टर्न कम्युनिटी के साथ है।
तो ये आपने जैसे बोला कि सबल्टर्न हिंदुत्व सावरकर के हिंदुत्व से डिफरेंट है, तो क्या सावरकर का हिंदुत्व जो था वो ब्राह्मणिज्म या जो भी है ब्राह्मणी,
नहीं, सावरकर का हिंदुत्व भी तो, सावरकर तो खुद ही आ, कास्ट के खिलाफ काम किए हैं, दलितों का मंदिर में प्रवेश को लेके उनका विमर्श रहा है, जाति को तोड़ने में उनका विमर्श रहा है। वो तो चाहते थे कि एक कम्युनिटी बन जाए, लेकिन उस समय में जब सावरकर के समय में नहीं, विचार तो वही था जो आज के डेट में है, लेकिन जो इसके चेहरे थे ज्यादातर, चाहे खुद सावरकर हों, चाहे उसके बाद एनसी चैटर्जी जो सावरकर के बाद हिंदू महासभा के प्रेसिडेंट बनते हैं, जो सोमनाथ चटर्जी के फादर थे, ठीक है, इस तरीके से तमाम लोग थे, सब लोग थे, वो लोग जो हैं वो अग्री जाति से आते थे, लीडरशिप उनके हाथ में थी, वो भी सम, समतामूलक समाज, हिंदू समाज के ही और उसके माध्यम से एक हिंदू राष्ट्र की जो एक सांस्कृतिक परिकल्पना थी, लीडरशिप।
तो विरोध होता था, मतलब लीडरशिप उस टाइम पे जो थी वो अपर कास्ट।
तो ये आज सबल्टर्न हिंदुत्व का मतलब है कि ये सबल्टर्न के हित की तो बात करता है, लेकिन उससे भी ज्यादा सबल्टर्न के हित की बात सबल्टर्न लीडरशिप के द्वारा हो रही है। और हिंदुत्व का जो डिस्कोर्स है वो जो पिछड़े हैं, dalit हैं और आदिवासियों हैं, आदिवासी हैं, उनके बहुत मतलब कि नेतृत्व को समाहित कर रहा है। और इसी कारण से अगर आप ये कहें, ये कोई बहुत ज़्यादा अतिशयोक्ति नहीं होगी अगर आप कहें कि subaltern is the new blue in today's India. अगर ब्लू को आप dalit डिस्कोर्स या सबल्टर्न डिस्कोर्स से माने तो saffron is the new discourse.
ये वही सोमनाथ चटर्जी स्पीकर थे जिनके जो वामपंथी थे, इनके ही पिताजी एनसी चटर्जी हिंदू महासभा के अध्यक्ष थे।
जी जी
और ये क्या था, ये सबल्टर्न हिंदुत्व जो शब्द है ये आपने कॉइन किया क्या है?
जी हाँ, तो ये होता क्या है, ये कॉन्सेप्ट है, एक शब्द है। दो हज़ार तेरह में जब हमारी पीएचडी थी और उस समय हम लोग मंडल और हिंदुत्व इस विमर्श पे एक रिसर्च कर रहे थे, तो उस समय में ये पीएचडी हमारी सबल्टर्न हिंदुत्व पे हुई। तो सबल्टर्न हिंदुत्व एक टर्म है जिसको उसमें पहले हमने बहुत सारे टर्म्स को यूज किया कि non Brahmin Hindutva, you know, न्यू हिंदुत्व। फाइनली ये रहा ये रहा कि एक ऐसा शब्द आए जिसमें OBC, दलित और आदिवासी
सब आ जाए, समाहित हो जाए,
सब समाहित हो जाएं, और एक शब्द जो अपने केवल एक शब्द से और अपने कॉन्सेप्ट से ये जाहिर कर दे कि क्या है, और सारी जो बात आप कहना चाह रहे हो, तो उस समय हमने सबल्टर्न जो हिंदुत्व है ये कॉन्सेप्ट क्वाइन किया था, जो कि मेरे पीएचडी का पार्ट है। सबल्टर्नाइ वो प्रोसेस को हमने कहा subalternization of Hindutva, subalternization of Hindutva, क्योंकि उसके पहले की जो थेसिस चली आ रही थी मार्क्सिस्ट फ्रेम में और बाकी में, वो कह रहा था हिंदुआइजेशन ऑफ द सबल्टर्न्स, कि जैसे कि जो OBC दलित और आदिवासी थे वो हिंदू नहीं थे, उनको बनाया गया।
subalternization of Hindu, Hindu नहीं थे,
जबकि चूंकि मैं तो ग्राउंड का आदमी हूं, फील्ड में हूं, तो मुझे जो दिख रहा था उसमें निश्चित तौर पे देखे कि बहुत सारे जो दलित और पिछड़े जातियां थी, communities थी, आदिवासी कम्युनिटी थे, जब उनसे पूछे कि आप किस समाज से आते हैं, तो उनका जो रेफरेंस होता था वो अपने हिंदूनेस को असर्ट करना होता था, और वो कहीं से भी किसी हीन भावना से या अपने आप को एलिवेट करने के लिए वो मानते थे कि हिंदुत्व के हम रक्षक हैं, हिंदू कम्युनिटी के।
हिंदू।
तो इसलिए उस समय हमने इस कहा कि ये हिंदुआइजेशन ऑफ सबल्टर्न नहीं है, ये सबल्टर्नाइजेशन ऑफ हिंदुत्व का फेज है, और उससे फिर सबल्टर्न हिंदुत्व को हमने क्वाइन किया था। और ये पहले भी हमने यूज़ किया, 2016-17 अपने पीएचडी में किया है। 2021 के बंगाल चुनाव में जब हमने इसको यूज करना शुरू किया था तो लोगों ने इसको काफ़ी और ज़्यादा कैच किया कि बीजेपी का जो हिंदुत्व है, खासकर modi जी के बाद ये सबल्टर्न हिंदुत्व है, और आज की तारीख में जो है ये काफ़ी पॉपुलर यूज हो गया है।
अच्छा, ये सबल्टर्न हिंदुत्व मैंने देखा था जब बंगाल इलेक्शन हो गया था, जो पोस्ट पोल वायलेंस हुआ, तो उसमें भी जिनका सबसे ज्यादा डैमेज हुआ था, जैसे बीजेपी के कार्यकर्ताओं पर जब हिंसा, तो जो मार खा रहे थे या जो लड़ रहे थे, जो भी कर रहे थे, उसमें अधिकतर ये पिछड़ी जातियों से ही थे,
निश्चित पिछड़ी जातियां नहीं, बल्कि उसमें सबसे ज्यादा दलित थे।
सबसे ज्यादा दलित थे।
आप देखें कि दलित भाई, उसमें पूरा जो बीजेपी का डिस्कोर्स थे उसमें मटुआ जो फैक्टर है, जो कि नमशूद्रा दलित हैं, भाई सैंतालीस के पहले भद्रलोक जो प्रिविलेज्ड,
ये नीका मरचा जीपी वाला मसा केयर नाम सुधरा, ये वही वाले?
बिल्कुल वही है।
ठीक,
अब आप देखिए सैंतालीस के वक्त जब बंटवारा हुआ, जब वो ट्रेजेडी हुई, बंगाल का विभाजन हुआ, तो जो उसमें जो मिडिल क्लास या जो अपर कास्ट बंगालीज हैं उसका एक बड़ा हिस्सा आ गया, जो कुछ बचा था वो 71 के बाद आ गया। लेकिन दलितों का एक बड़ा वर्ग, चूंकि जोगेंद्र नाथ मंडल उस समय मुस्लिम लीग के साथ चले गए और उन्होंने अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी को भरोसा दिलाया, तो दलित वहां पे रह गए। तो आज के तारीख में जोगेंद्र मंडल तो एक साल के अंदर इंडिया वापस आ गए भाग के, लेकिन दलित वहां रह गए। तो धीरे धीरे जो सबसे ज्यादा बांग्लादेश में जो बंगाली हिंदुओं का प्रोसिक्यूशन हो रहा है, या आप पाकिस्तान में कराची में देख लें, एसेंशियल सर्विसेज एक्ट के तहत आपने जो वाल्मीकि समाज के जो सफाई करने वाले स्थान उनको नहीं आने दिया, वो रह गए। तो ये दोनों देशों में, चाहे पाकिस्तान या बांग्लादेश में, आज जो हिंदू सबसे ज्यादा प्रताड़ित हो रहा है वो दलित है।
वो यही।
तो बंगाल में वो चीज था। अब वो, अब उसके बाद उनका एक बड़ा हिस्सा चूंकि प्रताड़ित होकर के आ रहा है तो वो बीजेपी की तरफ गया।
तो इसी से मेरा जैसे ये out of the context question आ गया, पूछ ही लेता हूँ। पाकिस्तान सिंध में सबसे ज़्यादा प्रताड़ित होने वाली कम्युनिटी भील हैं, और जो आते हैं भारत में, जैसे हम लोग काम भी करते हैं उनके साथ, तो 95% या उससे ज़्यादा ही जो है वो भील कम्युनिटी से हैं। आपने बताया पोस्ट पोल बंगाल वायलेंस का जब इलेक्शन का रिजल्ट आया तो उसमें जिन पे हमले हुए, जो मरे, वो मटुआ कम्युनिटी और नाम शूद्रा,
और दक्षिण चौबीस परगना, साउथ चौबीस परगना में पौंड क्षत्रिय दलित हैं जिन्होंने बीजेपी को वोट किया था और चुनाव के बाद उनको सबसे ज्यादा प्रताड़ना झेलना पड़ा। और इसके लिए हाँ, तो इसलिए सबसे ज्यादा जो इसमें भुक्तभोगी थे पोस्ट पोल वायलेंस का, जो टीएमसी के जीतने के बाद जो बीजेपी समर्थकों पे हुआ, वोटरों पे हुआ, घर छोड़ के जाना पड़ा, उसमें सबसे ज्यादा जो ओवरवेमिंग शेयर था वो दलितों की थी।
प्रोसिक्यूशन झेलना पड़ा।
नमशूद्रा भी थे, पौंड क्षत्रिय दलित भी थे।
आप तो जैसे आपने एक किताब लिखी है तो इन सब जो भी हैं इन सब का इंटरव्यू भी आपने किया है, और यूपी में आपका पीएचडी का ही टॉपिक रहा है मंडल कमंडल भी। तो जैसे जो चंद्रशेखर रावण है या mayawati है, या इसी किताब में आपने जैसे जो युवा दलित एस्पिरेशंस को लेकर लड़ रहे हैं, कर रहे हैं, पूर्वांचल बुंदेलखंड में भी है, उस पर भी हम करेंगे आगे डिटेल में चर्चा, या जिन अभी मार्क्सिस्ट्स की बात हुई, ये सब मीडिया में ऐसा पोर्ट्रे करते हैं कि हमसे बड़ा दलितों का कोई शुभचिंतक है नहीं
जी।
मतलब वो भूखे हों तो ये वामपंथी <laughs> अपने स्तन से उनको दूध पान कराने को तैयार दिखते हैं, ऐसा प्रिटेंड करते हैं। फिर ये जो पोस्ट पोल वायलेंस हुआ, इसके खिलाफ इनमें से कोई क्यों नहीं बोलता? जैसे अगर मैं वैसे पूछूं आपका एक्सपीरियंस, आप जेएनयू में रहे इतने साल और आपने इतना काम भी इन सब में किया है, तो क्या रीजन देखते हैं आपकी चंद्रशेखर रावण बंगाल में हुए पोस्ट पोल वायलेंस में जो जिस जाति के ये नेता बनते हैं उन्हीं पे हुए अत्याचारों के लिए कभी नहीं बोलते?
देखिए, बंगाल में पोस्ट पोस्ट पोल वायलेंस हुआ, जुडिशियरी को इंटरवीन करना पड़ा, ये सारी बातें ऑन रिकॉर्ड आई कि जो भुक्तभोगी विक्टिम है उसमें सबसे ज़्यादा दलित हैं, उनके उनके उनको उनके पॉलिटिकल चॉइसेस के कारण, बीजेपी की तरफ आने के कारण प्रताड़ित किया गया। अब सवाल यह है कि वो भी दलित थे, भुक्तभोगी थे, लेकिन चूंकि वो बीजेपी की तरफ गए तो फिर उनकी दलित आइडेंटिटी या जो उनकी विक्टिमहुड है वो पीछे छूट गई। कारण ये है कि 1980 के समय से इस देश में दलित विमर्श में एक बहुत बड़ा एक कॉमन सेंस बन गया, who is an authentic Dalit.
असली दलित कौन है? तो मान्यवर काशीराम आए, उन्होंने 1980 में
ये जो आपने अपनी पुस्तक में लिखा, हाँ ठीक है बताइए।
वो आए और उन्होंने आने के साथ जो कांग्रेस और कांग्रेस से ज्यादा जो गांधी जी की जो दलित विमर्श थी, जिसके चेहरे पूरे सबसे चर्चित चेहरे जगजीवन राम थे।
जगजीवन राम,
अब याद याद रखिए, जगजीवन राम 1932 से चुनावी कांग्रेस सॉरी चुनावी नहीं पब्लिक लाइफ में है और आज़ादी के पहले से चुनाव लड़ रहे हैं। सबसे यंग कैबिनेट कलीग थे नेहरू जी के पहले सरकार में, और उन्नीस सौ पचासी या छियासी में उनकी आ, उनका निधन हुआ। चौरासी तक एक भी चुनाव वो नहीं हारे। कांग्रेस के बा, बाहर जाने के बावजूद चौरासी की लहर में जब सब हार गए थे, सासाराम से वो जीते थे। तो जगजीवन राम का वो कद था। लेकिन जब काशीराम आते हैं तो पहला ये फ्रंटल अटैक करते हैं जिन्होंने लिखा द एज ऑफ चमचाज,
एज ऑफ चमचास किताब लिखी काशीराम ने।
हाँ, जिन्होंने कहा कि असली दलित अगर किसी ब्राह्मणवादी पार्टी का में है कोई दलित, वो असली दलित हो ही नहीं सकता है, वो ब्राह्मण ब्राह्मणवादी समूह का चमचा है।
या आपने अपनी किताब में लिखा है कि perennial battle between selfish Brahmanical stooges and authentic Ambedkarites.
Yes, और ये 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 चूंकि कांशीराम मूलतः तो पंजाब के रोपड़ जिले से थे, आज के डेट में उसे रूपनगर कहते हैं, और वहाँ से वो पुणे में जॉब करते थे।
ये जो
वहाँ पे उनकी जो अम्बेडकराइट जो आइडियोलॉजी है उसमें उनका एक्सपोजर हुआ, ट्रेनिंग हुई। परसेंटेज के हिसाब से सबसे ज़्यादा दलित पंजाब में है। तो वो पहले ये जो महाराष्ट्र की जो दलित राजनीति की मॉडल थी जो महाराष्ट्र में सफल नहीं हुई कभी चुनावी दृष्टि से, काशीराम उसको पंजाब में
लेने ट्राई करते हैं।
इम्प्लीमेंट करने की कोशिश किए। लेकिन पंजाब में क्या है कि दलित धार्मिक आधार पे बटा हुआ है, मजहबी सिख जो सिख दलित है जो ज़्यादातर गांवों में रहता है, और फिर आपके दोआबा में जो दलित हैं जो हिंदू कम्युनिटी से आते हैं। तो इस कारण से वो रिलीजियस फॉल्ट लाइन जो था दलितों में, वो एक यूनाइटेड दलित डिस्कोर्स पंजाब में फेल हो गया। तो इनका ध्यान गया कि दूसरा राज्य जहां सबसे ज्यादा दलित पॉपुलेशन है 22 परसेंट के करीब, वो यूपी है। यूपी गए, उन्होंने वहां से शुरू की, यूपी में जम गया इनका डिस्कोर्स। अब जब ये बीएसपी के पहले तो बामसेफ वगैरह इन्होंने पढ़े लिखे जो मिडिल क्लास जो सरकारी जॉब में आए थे उनको लेके इन्होंने खड़ा किया, तो पहला इन्होंने अटैक कांग्रेस के और बाकी पार्टियों के लीडर पे किया। उसमें सबसे फ्रंटल अटैक जगजीवन राम पे था।
उसके बाद रामविलास पासवान जैसे जो उस समय जनता पार्टी वगैरह के फोल्ड में थे, उनके ऊपर भी आता है। तो कांशीराम ने सबसे पहले ये एक परिपाटी चलाई कि ऑथेंटिक दलित वही है जो खुल के ब्राह्मणवाद को गाली दे और उसका विरोध करे।
परिपाटी चला दी।
और ब्राह्मणवाद क्या है इसका भी उन्होंने डेफिनेशन दे दिया कि जितनी भी मेन स्ट्रीम पार्टीज हैं, चाहे सोशलिस्ट हो, चाहे लेफ्ट हो, चाहे बीजेपी हो, सब ब्राह्मणवादी है।
सब ब्राह्मण।
तो कहने का मतलब है कि अगर कोई दलित इन पार्टियों को जो मेन स्ट्रीम पार्टीज थी वोट दे रहा है तो वो तो ऑथेंटिक है ही नहीं,
उसका सर्टिफिकेट कैंसिल।
उसको आप मान ही नहीं रहे हैं कि वो दलित। अब ये ये सोच जो है वो दलित मिडिल क्लास में एक एलिट्स की है जो आज भी अंबेडकराइट है। उनके लिए ऑथेंटिक दलित, अब रामनाथ कोविंद दलित नहीं है उनके लिए, द्रौपदी मुर्मू जो है वो ऑथेंटिक ट्राइबल नहीं है, ये सब ब्राह्मणिकल स्टूजेस है।
द्रौपदी मुर्मू एसटी नहीं है।
क्यों? क्योंकि उनकी डेफिनेशन में आप फिट नहीं हो रहे हैं।
तो कहें कि ये देश में सर्टिफिकेट बांटने का काम चौदह के बाद शुरू नहीं हुआ, उससे पहले
ये पहले से है, लेकिन चौदह के बाद क्या हुआ कि एक क्राइसिस आ गई। यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस में पढ़े हुए दलित एलिट्स जो कि हर चीज को थियरी और आइडियोलॉजी से देखते हैं, और दलित और पिछड़े जो मासेज हैं जो चीजों को अपने एवरीडे या रोजमर्रे के एक्सपीरियंस अनुभव से देखते हैं, इन दोनों में बिल्कुल कोई तारतम्यता ही नहीं रही। आप जब आइडियोलॉजी से देखते हैं तो आप चाहते हैं कि दलित और आदिवासी ये समाज के जो बाकी तबका और बाकी पार्टी को दुश्मन माने। जो वहां का दलित और आदिवासी समाज है उसको लगता है सबसे ज्यादा प्रतिनिधि हमें ये जो पार्टियां हैं वो दे रही हैं। तो आज के डेट में आप देखेंगे जो दलित एक इंटेलेक्चुअल अंबेडकराइट वर्ग है वो इस बात नहीं, वो एंग्री है क्योंकि वो ये क्लेम नहीं कर सकता है कि वो दलित मासेस और ट्राइबल मासेस को रिप्रेजेंट कर रहा है, क्योंकि आप जिस पार्टी या जिस विमर्श का विरोध कर रहे हैं आपके तबके का जो बहुत बड़ा हिस्सा है वो उसका समर्थन कर रहा है।
रियलिटी से कटा हुआ।
तो एक आइडियोलॉजी से देखता है ऊपर से, जो ग्राउंड पे जो दलित या ट्राइबल मास है वो अपने रोजमर्रे के एक्सपीरियंस से देखता है। एक्सपीरियंस में है कि हमें सबसे ज्यादा प्रतिनिधित्व है, हमें सबसे ज्यादा लीडरशिप है और कहीं ना कहीं एक स्वीकार्यता भी है। ऊपर से आप उसे एक थियरी और आइडियोलॉजी समझा रहे हैं। तो इस कारण से आप देखेंगे कि ये जो दलित एलीट है, जो अंबेडकराइट फ्रेमवर्क से, जिनका ज्यादातर बैकग्राउंड यूनिवर्सिटी में, चाहे विदेशों की हो चाहे इंडिया की हो या कॉलेजेस में, एक अंबेडकराइट आइडियोलॉजी में होता है, इनका एक एंगर ये होता है कि ये, ये उन सारे विमर्श में उनको ऑथेंटिक दलित मानते नहीं है। कहीं पे ये कहते हैं कि वो मेंटली हेजेमोनाइज्ड है, कहीं पे कहते हैं फॉल्स कॉन्शियसनेस में है, कहीं पे कहते हैं अपने हित को नहीं समझ रहे हैं। तो इस तरीके से एक फैलेसी होती है जिसको कहते हैं नो ट्रू स्कॉट्समैन, कि मान लीजिए आप कहेंगे कि हर बंगाली जो है वो मछली पसंद करता है। तो मान लीजिए किसी बंगाली ने कहा कि नहीं मैं तो बंगाली हूं लेकिन मुझे मछली पसंद नहीं है, तो आप कहेंगे फिर तुम असली बंगाली नहीं। तो ये वही वाली फैलेसी है कि अगर कोई दलित आपके अंबेडकराइट रेडिकल फ्रेम में बात नहीं कर रहा है तो आप उसे असली दलित नहीं मानेगा। बंगाल में चूंकि वो बीजेपी को सपोर्ट कर रहा है, आपको अपोज करने की बात, सपोर्ट ना करने की बात हो रही है, फिर तो उसके दलित होने पे ही आपने प्रश्न चिन्ह उठा
प्रश्न, इसीलिए उसका राइट टू लाइफ वगैरह मैटर नहीं करता ना आपके उसके लिए संघर्ष करेंगे।
और वो आपकी प्राथमिकता या आपकी सोच में नहीं होते हैं।
तो ये जो आपने बताया कि जैसे यूनिवर्सिटियों में या जो मीडिया में जो एक एलीट तबका है जो अम्बेडकराइट्स का, इनके बीच में ये द्वंद्व चल रहा है कि ये ठेकेदार नहीं बन पा रहे हैं, जो मतलब इनकी लड़ाई ये चल रही है कि उनका नेता कौन।
ये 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 आज की तारीख में ये दावा नहीं कर सकते कि दलित मासेज या ट्राइबल मासेज का प्रतिनिधित्व हम करते हैं, क्योंकि आप जो कह रहे हैं उसकी सच्चाई और जो ग्राउंड पे जो आपके संख्या, आपकी समुदाय के जो बहुसंख्यक हैं उनका जो सच्चाई है वो बिल्कुल अपोजिट है।
तो तो ऐसा तो कुछ कुछ जहां तक मेरी जानकारी है कि सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में ambedkar और गांधी के बीच भी हुआ था,
बिल्कुल इसकी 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 पूरा का पूरा जो इसका सीड है ये वहीं से है। सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में जब डिप्रेस्ड क्लासेस को माइनॉरिटी की तरह एक सेपरेट इलेक्टोरेट बनाने की पहल थी, जिसका और अंग्रेज भी समर्थन कर रहे थे, तो ambedkar चाहते थे, उन्होंने सोचा कि इससे हमारे समाज का ज्यादा वो एम्पावरमेंट होगा, और गांधी ने इसका विरोध किया।
डिमांड थी ambedkar की कि हमको दिया जाए,
उनका कहना था कि ये हिंदू फोल्ड के अंदर में इनका ये किया, तो रिजर्वेशन का डिस्कोर्स उसी ambedkar गांधी के विमर्श से आया है। लेकिन उस समय भी ये बात उठा कि भाई दलितों के प्रतिनिधित्व जो हैं वो ambedkar कहते हैं, ये चीज ambedkar और जो अंग्रेज थे वो कह रहे थे। गांधी ने कहा लेकिन मासेस तो मुझे फॉलो करती है, तो इनको प्रतिनिधि आप कैसे मान सकते हैं? तो हु रिप्रेजेंट्स द दलित, इसकी लड़ाई कोई नई नहीं है, ये बहुत पुरानी है।
ये तो बहुत पुरानी पुरानी डिबेट चल रही।
तो पॉइंट यह है कि क्या कोई दलित है वही रिप्रेजेंट करेगा, या एक नॉन दलित भी अगर मासेस उसको फॉलो करे, चूंकि गांधी को लोग फॉलो करते थे, आज के डेट में ambedkar को भी फॉलो करते हैं, बट सवाल है ambedkar, आज तो बहुत सारे ambedkar हैं, किसके ambedkar की बात आप कर रहे हैं?
कौन से वाले ambedkar के शेड
तो आज तो लड़ाई ये नहीं ambedkar वर्सेस गांधी या ambedkar वर्सेस सावरकर, बात है कि हुज ambedkar, हुज गांधी, और उसमें ऑथेंटिसिटी की बात आ गई है कि कौन सा अंबेडकरवाद असली अंबेडकरवाद है।
आज ambedkar वर्सेस
उसको जो दलित मानेगा उसको आप असली मानेंगे, उसको जो नहीं मानेगा उसको आप नहीं मानेंगे। तो जो आपके फ्रेम में नहीं है, अगर वो भुक्तभोगी है, वो विक्टिम है, वो आपकी प्राथमिकता नहीं है।
पर जो आजकल हम देखते भी हैं कि होड़ लगी हुई है कि बाबा साहेब को हम गोद ले लें अलग अलग राजनीतिक पार्टियों में, वो लेफ्ट की हो या राइट की हो। जैसे राइट वाले बताएंगे कि उनकी किताब है थॉट्स ऑन पाकिस्तान, तो लेफ्ट वाले बताएंगे उनकी किताब है एनिहिलेशन ऑफ कास्ट। तो ऐसा ही कि ambedkar वर्सेस ambedkar ही चल रहा है। इसी से मेरा एक मिलता जुलता प्रश्न है कि आपने बताया कि गांधी पॉपुलर थे और इसमें नो डाउट कि फ्रीडम मूवमेंट को मास मूवमेंट बनाने में गांधी का जितना बड़ा योगदान है उतना किसी का नहीं था, अगर मैं गलत नहीं हूं तो। जहां तक मैंने जो थोड़ा बहुत पढ़ा है उसके उस पर तो मुझे ये लगता है कि ambedkar जीते जी, जैसे आपने बताया कि बाबू जगजीवन राम 1932 की 34 में पब्लिक लाइफ में आए और 84 तक कोई चुनाव हारे नहीं। मुझे नहीं याद आता कि ambedkar कभी कोई चुनाव जीते, तो इसका मतलब तो ambedkar अपने जीते जी इतने पॉपुलर कभी नहीं थे कि चुन के आ सकें।
वो कोई चुनाव नहीं जीते
इस बात से आप कितना एग्री डिसएग्री करते हैं?
निश्चित तौर पे। मतलब ambedkar अपने लाइफ टाइम में आ, मास लीडर कभी नहीं थे। उन्होंने पार्टी बनाई, जागरूकता फैलाया, बहुत लिखा, काफ़ी पॉलिटिकल लाइफ में एक्टिव थे, पब्लिक लाइफ में, लेकिन चुनावी दृष्टि से वो कभी सफल नहीं हुए।
कभी नहीं हुए। तो अगर मैं ऐसा कहूं कि ambedkar की मृत्यु के बाद, ambedkar की मेरे ख्याल से चौवन पचपन जब भी मृत्यु हुई, उसके 25-30 सालों तक तो सबसे बड़े इस समाज के नेता बाबू जगजीवन राम थे।
जी। जी।
तो क्या आपको नहीं लगता ambedkar का रीबर्थ ऑफ ambedkar टाइप हुआ ये लेट एटीज और नाइंटीज में,
महाराष्ट्र में 1970 से हो गया था, dalit पैंथर वगैरह का आ गया, लेकिन वो महाराष्ट्र तक सीमित था।
सेवेंटीज से?
आ, जो बाकी हिंदी पट्टी में, हिंदी हार्टलैंड में और उसके बाद बाकी जगह पे जो ambedkar का रीबर्थ है वो 1980 से आता है। उत्तर भारत में इसका श्रेय आपको बीएसपी और काशीराम को देना होगा जो लाते हैं। जो ambedkar का रीबर्थ है उसके लिए दो कंडीशंस थी जो आपको मीट करना था। पहला कंडीशन था कि जो ambedkar को छोड़ के दूसरे सबसे बड़े दलितों के आइकन थे जगजीवन राम, उसको डिमोलिश करना था।
जगजीवन राम,
तो जगजीवन राम जो थे उनको तो कांग्रेस ने पहले ही अबेंडन कर दिया था, तो आधी उनकी राजनीतिक मृत्यु तो कांग्रेस ने ही कर दी थी, आधे जो वो बचे हुए थे उसको काशीराम साहब ने कर दिया। तो एक चीज तो पूरा हो गया। दूसरा ये हुआ कि ambedkar का जो 1980 में रीबर्थ होता है उसमें क्या हुआ कि आपने ambedkar की जो आइडियोलॉजिकल राइटिंग्स थी और जो उनका एक आइकन था उसको एस्टेब्लिश किया। तो आप देखेंगे कि डॉक्टर ambedkar जो हैं उनकी प्रतिमा वो हर चौराहे पे, पब्लिक स्पेसेस पे आने लगी, और ambedkar की लिटरेचर का ये जो काशीराम हो या बाकी सब हो, इन्होंने उसका सरलीकरण करके अलग-अलग भाषाओं में उसका एक मास फेनोमेनन ये किया।
किया।
तो इस तरीके से ये दोनों कंडीशन मीट होता है कि सबसे बड़े जो हर्डल जो आइकन थे जगजीवन राम, उनकी मृत्यु हो जाती है, ऐसे भी वो अबेंडेंड हो गए थे कांग्रेस के द्वारा और जनता पार्टी हार गई थी, विघटन हो गया था। तो 1980 का वो डिकेड है जो केवल ambedkar को ही नहीं स्टैब्लिश कर रहा है, उसकी भी एक पृष्ठभूमि। 1970 अगर क्लास के लैंग्वेज में दिखता है, आप मूवीज में देखें एंग्री यंग मैन है, वो एक क्लास की सिस्टम करप्ट है, सब कुछ है।
विजय को पैसे नहीं देता। हाँ हाँ।
उस समय हिप्पी मूवमेंट का प्रभाव है पूरे दुनिया में है, यहाँ भी है। मार, माओ की रेड बुक आपके सोशल साइंस यूनिवर्सिटी कॉलेजेस छोड़ दे, आईआईटी, आईआईटी तक में पॉपुलर थी। हर्बर्ट मर्ग्यूज की Eros and civilisation book popular थी, लोग नक्सलाइट डिस्कोर्स में स्टूडेंट्स जा रहे थे। तो वो तब तक लेफ्ट का एक क्लास का लैंग्वेज डाउन। लेकिन 80 देखे, इनफैक्ट 79 से देखे, दुनिया में सोवियत यूनियन में, अफगानिस्तान में, हमारे पड़ोस में सोवियत इन्वेजन हो रहा है, उसके अगेंस्ट में सीआईए पाकिस्तान और अमेरिका के द्वारा कोल्ड वार में मुजाहिदीन आ रहे हैं, रिलीजियस आइडेंटिटी।
तालिबान
ईरान में इस्लामिक रिवॉल्यूशन हो रहा है, है ना। उसके बाद आप देखें कश्मीर में धीरे धीरे वो एक इस्लामिज्म की जड़ पनप रही है। तो 1980 का आरंभ ही क्लास से कास्ट एंड कम्युनिटी और कल्चर के लैंग्वेज में होता है। तो 1980 का जो डिकेड है वो आइडेंटिटी का डिकेड है, कल्चरल एंड सोशल मार्कर्स का डिकेड है, लैंग्वेज बदल जाती है। तो इसमें ambedkar आते हैं दोबारा, इसमें शाह बानो के थ्रू एक muslim कंजर्वेटिज्म आता है, उसके रिस्पॉन्स में हिंदुत्व जो है कमंडल है वो भी 80 के ही डिकेड में आ रहा है। तो ये पूरे के पूरे आप देखें मंडल का भी प्रादुर्भाव उसी टाइम में आना शुरू होता है। तो 1980 का जो दशक है वो बहुत ही फर्टाइल ग्राउंड देता है कास्ट, कम्युनिटी, कल्चर और सोशल आइडेंटिटीज के लिए।
कास्ट कम्युनिटी
इसमें जो पुराने कल्चरल आइकन है जगजीवन राम, जो गांधीयन डिस्कोर्स की सबको लेके चलो कि dalit का जो उत्थान है वो समाज के बाकी तबकों के उत्थान से जुड़ा हुआ है, ऑटोनॉमी नहीं चाहिए, लेके चलिए। उसकी जगह एक एंगर और ऑटोनमस अम्बेडकराइट dalit हो जो वर्सेस अदरिंग बाइनरी में बिलीव करे, जो काशीराम उत्तर भारत में स्थापित करते हैं।
काशीराम
ये चीज 70 के दशक में शायद सफल नहीं होती, लेकिन अस्सी के दशक में चूंकि बड़ा ही
परिस्थितियां अनुकूल थी।
अनुकूल परिस्थिति मिल रही है, कंड्यूसिव एनवायरनमेंट है, फेवरेबल एनवायरनमेंट है, और इस कारण से होता है। और इस तरीके से 1980 में ambedkar का रीबर्थ होता है।
एक इसमें मैं चाहूंगा कि आप पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट हैं और मुझसे काफ़ी सीनियर हैं और आपने सीनियर होने के साथ पढ़ा भी ज़्यादा है। बाबू जगजीवन राम चौरासी में तक चुनाव लड़े, छियासी में उनकी जो भी डेट होगी वो मृत्यु हो गई, पर उनकी मृत्यु मतलब बड़ी ऐसे ही नहीं हुई, कुछ हुआ था। अगर आप उस पर थोड़ा प्रकाश डालना चाहें, कुछ मेनका गांधी, खुशवंत सिंह, सूर्या मैगजीन, उनके बेटे का एक किस्सा।
देखिए ये ये जो आ, सुरेश कुमार उनके बेटे थे, मीरा कुमार जो लोकसभा की अध्यक्ष रहीं और कांग्रेस की बड़ी नेता रहीं, उनके भाई थे और एकमात्र बेटे थे।
स्पीकर रही है।
जब इमरजेंसी के बाद जगजीवन राम ने घोषणा की कि वो कांग्रेस छोड़ रहे हैं और अपनी पार्टी कांग्रेस फॉर डेमोक्रेसी बनाई, तो कांग्रेस का जो एलीट सेक्शन था लीडरशिप का, उसने उनको माफ़ कभी नहीं किया। जनता पार्टी में गए और वो तो प्रधानमंत्री के दावेदार थे। आपको आश्चर्य होगा जान के कि तीन लोग प्रधानमंत्री के दावे दावेदार थे जनता पार्टी जब जीत के आती है आ, आ, ये सेवेंटी सेवन के election में। एक मोरारजी देसाई थे, दूसरे चरण सिंह थे, तीसरे जग चरण सिंह को उस समय का जो लोक दल था और बाकी एक बड़ा हिंदी पट्टी में सबसे ज़्यादा एमपी उनके प्रभाव में थे, तो वो प्रबल दावेदार थे।
तीसरे जगजीवन राम।
लेकिन जो बड़े बुजुर्ग नेता जयप्रकाश नारायण थे, आचार्य कृपलानी थे, इन लोगों के हिसाब से इनका थोड़ा soft corner Morarji Desai old guard की तरफ था। उसमें जनसंघ जो बीजेपी की प्रिकर्सर पार्टी थी वो एक मजबूत घटक थी। ये तर्क आया कि एक दलित प्रधानमंत्री क्यों ना बने गैर कांग्रेस सरकार में। बहुत कम लोगों को इस बात पे का ध्यान या लिखा गया है जो एक सच्चाई है। जनसंघ जो आज बीजेपी है, ऑफिशियली इसने जगजीवन राम को सपोर्ट किया था।
जगजीवन राम को प्रपोज किया।
तो सबल्टर्न हिंदुत्व की बात जब आप करें तो आप पीछे जा सकते हैं।
तो ये उस जमाने
चरण सिंह ने नहीं किया, जो खुद भी एक किसान और एक इंटरमीडिएरी कम्युनिटी,
चरण सिंह का तो जहाँ तक मैं बीच में रोक रहा हूँ, सुना है कि वो तो विरोध किया था और काफ़ी असभ्य तरीके से विरोध था।
बहुत ही यहाँ पे उसका उपयोग करना नहीं ठीक होगा, लेकिन हाँ बिल्कुल वो ये बात है, राजनारायण से हुई थी उनकी मुलाकात, हॉस्पिटल में तबीयत नहीं ठीक थी, जब बताया गया कि तो जाति सूचक काफ़ी ऑब्जेक्शनेबल बात कहा जाता उन्होंने कहा, और ये बात बहुत लोग कहते हैं, ये कोई छुपाने वाली बात नहीं है, लेकिन जनसंघ ने उस दावेदारी में जगजीवन राम का सपोर्ट किया था, वो बन नहीं पाए थे, अलग बात है, क्योंकि जयप्रकाश नारायण और आचार्य कृपलानी और बाकी बड़े नेताओं ने मोरारजी देसाई को प्रेफर किया।
उनकी किसी से मुलाकात हुई हॉस्पिटल में, हॉस्पिटल वाली जो मुलाकात है, जाति सूचक शब्द कहे, जगजीवन राम को चुना, मोरारजी देसाई को।
तो लेकिन सबसे ज्यादा जो विरोध जगजीवन राम का है वो इन, इन्होंने किया था। अब उसके बाद ये उप प्रधानमंत्री बनते हैं जगजीवन राम, काफ़ी वो लोकप्रिय तो थे ही, काफ़ी एक बहुत ही एफिशिएंट एडमिनिस्ट्रेटर भी थे, बहुत ही पॉपुलर डिफेंस मिनिस्टर रहे, रेलवे मिनिस्टर रहे, बहुत सारी मिनिस्ट्री इन्होंने दी और हर जगह अच्छा काम हुआ। दलितों के लिए काफ़ी काम किया, उनकी नियुक्तियां हों हर मंत्रालय में, विभाग में, सेक्टर्स में।
अब उसी समय क्या होता है कि इनके बेटे जो सुरेश कुमार थे, दिल्ली के सत्यवती कॉलेज की एक कोई छात्रा थी, उनके साथ हाँ उनके साथ उनका संबंध था, मिलना जुलना था, ये लोग एक होटल में थे।
चौधरी कोई।
और ऐसा कहा जाता है कि चरण सिंह जी के कुछ बहुत ही इशारों पे या उनके जो लोग थे हाँ उन्होंने काफ़ी उनके उस होटल के इंसिडेंट को कैप्चर किया।
इशारों पे शुभचिंतक जो थे, फ़ोटो उसकी निकाल ली गई।
अब वो कैसे हुआ, नहीं हुआ, बहुत लोग कहते हैं कि ज़बरदस्ती हुआ, बहुत लोग कहते हैं प्लान्ड था, सब कुछ था। वहाँ तक वो उनका व्यक्तिगत मसला था। सबसे ज़्यादा शर्म की क्या बात है कि उस समय सूर्या मैगजीन, मेनका गांधी उस समय तक संजय गांधी ज़िंदा थे, राजीव गांधी, सोनिया गांधी पृष्ठभूमि में थे और उसके एडिटर खुशवंत सिंह थे।
ट्रेन थ्रू पाकिस्तान वाले खुशवंत सिंह।
जी, खुशवंत सिंह। वो फोटोज जो हैं मेनका गांधी ने खुशवंत सिंह के पास भेजे कि इसको छपवाइए। खुशवंत सिंह जो इस तरह के चीज़ों पे बिल्कुल बहुत ही ओपन माइंडेड क्या रेडिकल थे, उन्होंने भी लिखा कि इतना ज़्यादा पोर्नोग्राफिक था कि मेरे लिए भी ये ज़्यादा था, इसको ओपनली जी इसको मैगजीन में छापना और बांटना।
ओपन माइंडेड कह सकते हैं। अच्छा। खुशवंत सिंह किसी चीज़ को पोर्नोग्राफी कह रहे हैं।
लेकिन चूँकि पुराना सिस्टम था, मैगजीन में छपा, छपने के साथ उसकी पाँच लाख कॉपियाँ बनवाई गई, एक एक एमपी और एक एक पत्रकार के घर में उसको डिस्ट्रीब्यूट किया गया, दूसरी प्रति छपी और इस तरीके से टारगेट सुरेश कुमार नहीं थे, टारगेट जगजीवन राम थे कि आपकी हिम्मत कैसी हुई कि आपने
बॉस का ऑर्डर था। जगजीवन राम प्रधानमंत्री बनने की सोच।
कांग्रेस को छोड़ के आप दूसरी तरफ गए। तो वही हमने कहा, काशीराम शायद जगजीवन राम का पब्लिक लाइफ डिस्ट्रॉय नहीं कर पाते, यह इमेज।
यदि यह घटना नहीं हुई होती
कांग्रेस ने तो ऑलरेडी उनको जख्मी कर दिया था बुरी तरीके से,
तो कांग्रेस का एलिट वर्ग तो यही गांधी परिवार ही हुआ, क्योंकि कांग्रेस मतलब ही गांधी परिवार है, ये इंदिरा गांधी, नेहरू, जो को टायर चलता था।
और गांधी के परिवार के आसपास पूरा का पूरा जो किचन कैबिनेट है, जी जी।
तो अच्छा इसमें क्या ये बात कितनी सच है कि जगजीवन राम से कहा गया था कि आप चुनाव नहीं लड़े, यदि आप चुनाव लड़ते हैं तो हम ये छाप दें।
नहीं, या, कहा यह भी जाता है कि जगजीवन राम को जब पता चला तो निश्चित तौर पे जिस 1932 गांधी जी के आशीर्वाद से जिसने एक यंग चेहरे के तौर पे अपना राजनीतिक और सार्वजनिक जीवन में सफर शुरू किया, वो निश्चित तौर से बिल्कुल शर्मिंदा हो जाएगा कि इस तरह की कुछ चीजें होने जा रही। तो उन्होंने कहा जाता है कि यहाँ तक कह दिया कि मैं रिजाइन कर दूँगा,
आप लोग ये प्लीज़ ना डालें पब्लिक उसमें।
और रिजाइन करके अगर आप चाहें तो मैं शामिल भी हो जाऊँगा, लेकिन जिनको एक फॉल्स सेंस ऑफ एंटाइटलमेंट होता है ना कि सिस्टम हमारा, समाज हमारा, और अगर आपने उसका हनन किया, अवहेलना किया तो आपको ऐसे कैसे हम छोड़ेंगे। बाबू जिसको न और ये मेनका गांधी जी ने किया है, ये बात ऑन रिकॉर्ड है, आप गूगल करें आपको सारा डिटेल मिल जाएगा।
सबक सिखाना था एक तरीके,
इस बात पे बहुत सारा विमर्श हो चुका है। आज के डेट में लोग बहुत प्रोग्रेसिव बनते हैं ये, लेकिन जगजीवन राम को डिमोलिश करने में काशीराम क्यों सफल रहे?
क्योंकि कमर तो ये तोड़ चुकी थी मेनका गांधी और कांग्रेस मिलकर।
क्योंकि आप ऑलरेडी एक, आपको एक जख्मी पहलवान मिला था, वो ग्लैडिएटर जो ऑलरेडी जख्मी था, जो आज तक चौरासी के लहर में भी जगजीवन राम चुनाव नहीं हारे थे।
आप बता रहे हैं चौरासी की उसमें भी
वाजपेयी हार गए थे, आडवाणी हार गए थे, जगजीवन राम सासाराम से जीते थे।
जगजीवन राम जीत गए थे,
और वो गांधीयन विमर्श में जब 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 सासाराम में आज भी आप जाएँगे तो चाहे वहां का सवर्ण हो चाहे कोई दलित हो, आज भी जगजीवन राम को बाबू जगजीवन राम कहा जाता है, आज भी सम्मान के साथ।
सबको साथ लेके चलने बाबू जगजीवन राम उनके नाम के आगे
और लोग आज भी कहते हैं कि जो समाज में दलित और गैर दलित में जब संघर्ष होता था तो जगजीवन राम जब जाते थे तो जिस दो समाज के बीच में उस समाज के लोगों को कहते थे कि आपके लोगों ने किया, आप जाके इसको सुलझाएंगे। तो वो जो तरीका है ना कि फॉल्ट लाइन है नहीं, देखिए हर किस समाज में फॉल्ट लाइन नहीं है, किस समाज में टकराव नहीं है, संघर्ष नहीं है।
टकराव नहीं करते थे,
सवाल यह है कि आपका विमर्श उस फॉल्ट लाइन या उस संघर्ष को और डीपन करेगा या हार्मनी की ओर ले जाएगा।
तो यह हारमोनी
गांधी का जो विमर्श था आप हार्मनी की ओर ले जाइए, जगजीवन राम उसी दलित विमर्श को लेकर चल रहे थे। जो ambedkar का जो विमर्श आया वो ऑटोनॉमी की तरफ आया कि प्रॉब्लम को हम और ज्यादा गहराई से करेंगे और दिखाएंगे।
ऑगमेंट करेंगे, फाड़ेंगे,
और ये चीज काशीराम का जो ऑटोनॉमस डिस्कोर्स है वो लेके आया, और जिसका आप पॉपुलर स्लोगन देखें जो शुरुआती दशक में जो आया है उसमें सीधा ब्राह्मणवाद, और उसके ब्राह्मणवाद कोई थियरी की बात तो है नहीं, उसका एक हाड़ मांस का स्वरूप है समाज में और राजनीतिक और सामाजिक जीवन में हो रहा था। तो ये एक विचारधारा की लड़ाई थी। तो हुआ क्या कि काशीराम जैसे जो पब्लिक लीडर थे उन्होंने जो कहा कि असली दलित कौन है हम बताएंगे। आज के जो दलित इंटेलेक्चुअल हैं, जो ज्यादातर यूनिवर्सिटी या कॉलेज एजुकेटेड हैं, जो आइडियोलॉजी से देख रहे हैं दलित या समाज को, वो आज भी उसी चीज को लेके देख रहे हैं। लेकिन जो दलित जो ग्राउंड का है, जो मास है, जो तबका है, वो अपने अनुभव से देख रहा है, वो आइडियोलॉजी से नहीं देख रहा है।
ग्राउंड का है,
और उसके अनुभव में जिसको आप दुश्मन बना रहे हैं वो उसे लग रहा है कि सबसे ज्यादा हिस्सेदारी यहाँ है, सबसे ज्यादा लाभार्थी है, हिस्सेदारी है, नेतृत्व है, तो वो उधर जा रहा है।
modi सरकार का लाभार्थी है,
तो ये जो एंगर है दलित एलिट्स और दलित मासेज के बीच में, इसमें यह है कि मासेज तो वो प्रेफर बीजेपी और हिंदुत्व को कर रही है, लेकिन जो एलीट है वो प्रोटेस्ट और मूवमेंट की तरफ जा रहा है।
ये वही वाला है ambedkar गांधी।
इसी कारण से चंद्रशेखर azad है, क्योंकि वो प्रोटेस्ट और मूवमेंट के लीडर हैं, वो दलितों के इलेक्शन और वोट के लीडर नहीं है। वहां वो फेल है, लेकिन चूंकि वोट के मामले में फेल है, इसका यह मतलब नहीं उनकी सार्थकता नहीं है।
एजिटेशनल पॉलिटिक्स
एजिटेशन और मूवमेंट में वो इमर्ज होते हैं एक नेता की तरह।
नेता के तौर पे। अभी काफी कुछ आया बातचीत में काशीराम काशीराम, आप ही ने मुझे शायद बताया था कि ऐसा भी एक देश के हमारे युवा ने कोई यात्रा निकाली थी, पैदल पद यात्रा कर रहा था चिर युवा, तो यात्रा एक काशीराम ने भी निकाली थी, साइकिल यात्रा शायद मेरे ख्याल से।
जी।
तो ये कब की घटना है? क्योंकि उन्नीस में बहुजन समाज पार्टी की स्थापना हो जाती है, मैं गलत नहीं हूं तो।
जी।
तो ये यात्रा उसके बाद निकली या उससे पहले निकली, क्या थी ये यात्रा, यदि थोड़ा आप बताना चाहें।
देखिए, भारत तो यात्राओं का देश रहा है। कोई भी नेता जो सार्वजनिक सार्वजनिक जीवन में, और केवल राजनीतिक ही नहीं, जिसने यात्रा नहीं की वो सफल नहीं हुआ है। और यात्रा तो आप देखें तो शंकराचार्य के समय से है, पूरे के पूरे जो भक्ति मूवमेंट है वो यात्राओं का है, गोरखनाथ का कल्ट यात्रा का है। तो यात्रा हमारे समाज में आपको स्थापित करने का, आपकी स्वीकार्यता का एक बहुत बड़ा ये रहा है। विहार जो शब्द है, भ्रमण और उसके साथ अपना वैचारिक सांस्कृतिक। बीसवीं सदी में जो यात्रा का जो डिस्कोर्स है, विमर्श है, वो गांधी से शुरू होता है। गांधी जिन्हों जो बिल्कुल इसको मेन स्ट्रीम में लाते हैं। गांधी के बाद आप देखें तो ये विनोबा भावे लाते हैं, भूदान के समय पूरे देश में करते हैं। उसके बाद 80 के दशक में आप देखेंगे बहुत सारी यात्राएं हो रही हैं। मैं एक पृष्ठभूमि दे रहा हूं। साउथ में, दक्षिण में एन टी रामाराव कर रहे हैं तेलुगु प्राइड के ऊपर रथ यात्रा, वो आडवाणी जी से पहले हुआ है, तिरासी में हो गया 1983 में। उसी समय 83 में चंद्रशेखर जो है भारत यात्रा कहते हैं, जिसका टेम्पलेट कांग्रेस और rahul gandhi जी ने भारत जोड़ो यात्रा में लिया।
अच्छा।
और उसी 80 से पहले 70 से काशीराम साइकिल यात्रा करते हैं। देखिए, गांधी ने एक पॉलिटिक्स ऑफ सिंबोलिज्म शुरू किया। ambedkar का पिक्चर आप देखेंगे तो हमेशा कोट सूट पूरे के पूरे एक मॉडर्न ड्रेस में है। क्यों? क्योंकि उन वो कहते हैं कि हमारे थ्रू dalit का एस्पिरेशन मॉडर्निटी की तरफ है, गांव से शहर की तरफ है, एजुकेशन की तरफ है। गांधी जो बहुत ही अच्छे परिवार से आते थे, जो बैरिस्टर थे, वो जो है एक धोती में अधनंगे फकीर की तरह है। क्यों? क्योंकि वो कहते हैं कि मैं जो स्थिति है हमारे समाज के बहुसंख्यकों की, दलितों की, सबकी, वो रिप्रेजेंट कर रहा हूं।
वाइसराय से मिलने चले जाते हैं।
तो ये पॉलिटिक्स ऑफ सिंबोलिज्म है, और ये पॉलिटिक्स ऑफ सिंबोलिज्म यात्रा में भी दिखता है। कांशीराम चाहते तो कम से कम एक जीप या एक मोटरसाइकिल आप कह लें, यूज़ कर, लेकिन वो साइकिल से जा रहे क्यों?
अफोर्ड कर सकते थे।
क्योंकि उनका मानना था जो हमारा तबका है उसको लगना चाहिए कि जो हमारे संसाधन है, जो सिंबल्स हैं, वो सब हमारे ऐसे हैं जो हम अफोर्ड कर सकते हैं। जब हम उनके बीच में जाएँ तो हम टॉप डाउन मॉडल में ना जाएँ, वैचारिक क्रांति लाएँ, लेकिन इस साधन से जाएँ कि उन्हें लगे कि ये हमारा साधन है। तो वो एक एक ज़िले में, गाँव में, रात में जाते थे, रुकते थे और साइकिल एक वो था कि ये ऐसा चीज़ है जिसके माध्यम से जो हम कर रहे हैं वो आप भी कर सकें। और पूरे यूपी में उन्होंने साइकिल यात्रा की थी और इस साइकिल यात्रा का इम्पैक्ट उस समय के बहुत सारे लोग जीवित हैं। दलितों में ये चीज़ मैसेज फैल गया कि कोई हमारे समाज का है जो केवल आके हमें वैचारिक, चूँकि काशीराम हमेशा कहते थे कि इंटेलेक्चुअल ज्ञान से कुछ नहीं होता है, ambedkar ने किताबें इकट्ठे की, मैंने लोग इकट्ठे किए, ये उनका कहना है कि हिंदी, हाँ
हम्म। अच्छा तो तो ambedkar के पैरेलल ही खुद को रख रहे हैं।
उन्होंने खुल के ये कभी नहीं कहा, लेकिन निश्चित तौर पे उन्होंने अपने कंट्रीब्यूशन को कम, हाँ, उन, अपने और दूसरा ही नहीं है, काशीराम में बहुत बड़ा महाराष्ट्र केंद्रित जो दलित पॉलिटिक्स है उसके विरोध में भी थे।
खुल के तो कोई कहता भी नहीं है राजनीतिक जीवन में तो। उसको भी यूपी ले आए।
ये कहा भी जाता है कि पीवी नरसिम्हा राव उन्नीस सौ छियानवे का जब लोकसभा था जिसमें कांग्रेस हारती है इक्यानवे से छियानवे में, शरद पवार उस समय थे कांग्रेस में, नरसिम्हा राव ने कहा कि भाई हमारी स्थिति अब थोड़ी कमजोर होती दिख रही है, एक नई पार्टी है जिसको ठीक ठाक वोट उसका बढ़ता जा रहा है, बीएसपी, जाइए उनसे बात कीजिए कि क्या गठजोड़ हो सकता है, क्या फॉर्मूला होगा सीट शेयरिंग। तो कहा जाता है शरद पवार गए, महाराष्ट्र से थे, और उन्होंने कहा कि how many seats do you want, आपको कितना सीट चाहिए पूछा।
काशीराम से पूछा, किससे पूछा?
ये कहा जाता है काशीराम ने कहा कि चमारों के देश में महारों की भाषा मत बोलिए। ये सब कहने की कहानी है, कुछ और कहा होगा लेकिन भाव आप देखिए कैसे रीजन वर्सेस रीजन आ रहा है।
अच्छा।
उन्होंने कहा कि यहाँ पे हम आपसे पूछेंगे कि आपको कितनी सीट चाहिए।
अच्छा।
तो जो काशीराम का पूरा का पूरा इंपैक्ट है अगर आप देखें तो उसमें इंटरनल कॉन्ट्राडिक्शंस भी हैं। बाबा साहब का एक मार्गदर्शन हर कोई मानते हैं, लेकिन वहां पे महाराष्ट्र वर्सेज यूपी की भी बात आती है। वहां पे एक जो एरोगेंस माना जाता है महाराष्ट्र के दलित इंटेलेक्चुअल्स या लीडर्स की, जो मानते हैं कि हम 24 कैरेट दलित,
शुद्ध है,
बाकी हिंदी पट्टी वाले वो जो है अभी उतने प्योर नहीं हुए हैं। तो ऑथेंटिक में भी सुपर ऑथेंटिक कौन है, इसकी भी एक आंतरिक लड़ाई है। तो काशीराम इस मामले में जब कहते हैं कि बाबा साहब ने किताबें इकट्ठी की, मैंने लोगों को किया, तो बाबा साहब की विचारधारा का अपनाते तो हैं, लेकिन वो एक क्षत्रियता का एक जो दलित विमर्श में एक विभाजन था उसको भी बहुत ही मजबूती से सामने रखते
ठीक। उन्नीस सौ तिरानवे उत्तर प्रदेश का विधानसभा चुनाव होता है। एक नारा दिया जाता है, मिले मुलायम काशी राम, हवा में उड़ गए जय श्री राम।
जय श्री राम।
उसके बाद सपा बसपा के गठबंधन की सरकार बनती है। तो पहले तो जो नारा है, जो भारतीय राजनीति में नारों की बात होती है तो ये नारा बहुत चर्चित नारों में आता है। पहला तो आप ये बताइए, नारा किसने दिया था? कोई हर कोई करता ही है, आपने किताब में लिखा है उसका। साथ में ही ये जो गठबंधन हुआ उन्नीस सौ तिरानवे में, ये पंचानवे आते आते टूट गया।
जी।
तो एक तो ये नारा दिया किसने और इसकी क्या कहानी थी और ये गठबंधन टूटने का कारण क्या था?
जी। देखिए जो पॉलिटिकल स्लोगन्स हैं, खासकर चुनाव के समय में ये जो नारे हैं नारे हैं, आप देखें तो भारतीय राजनीति को आप नारे की जो स्लोगन है उसकी जर्नी से आप ट्रेस समझ सकते हैं। नेहरू के समय में आराम हराम है आता है, ठीक है कि नेशन बिल्डिंग का डिस्कोर्स है, जो भी रही हो, लेकिन पॉपुलर नारा। जब लाल बहादुर शास्त्री के आते ही एक नारा सबको पता है, जय जवान जय किसान, है ना।
जय जवान जय किसान,
उसी तरीके से इंदिरा गांधी के समय में इकहत्तर में गरीबी हटाओ है, सतहत्तर में इंदिरा हटाओ, इंदिरा हटाओ देश बचाओ है।
इंदिरा गरीबी हटाओ लेके आती है, इंद्री बचाओ। नहीं, ये भी नारा एक था इमरजेंसी के दौरान है कि इंदिरा हटाओ इंद्री बचाओ, जब ये कौन सा संजय गांधी अपना जनसंख्या रोकने के लिए जो नसबंदी प्रोग्राम लाए थे,
बिल, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और उस तरीके से पॉपुलर, उसी तरीके से जब उन्यासी में सतहत्तर में सॉरी ये ये, ये स्लोगन आता है इंदिरा हटाओ देश बचाओ, जो जनता पार्टी की है। अस्सी में फिर जब इंदिरा गांधी की वापसी होती है तो वह इंदिरा बुलाओ देश बचाओ।
देश बचाओ,
उसी तरह चौरासी में आ, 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 ये आ, कोटि कोटि हाथ कांग्रेस के साथ, इस तरीके का स्लोगन है। उन्नीस सौ नवासी में करप्शन बिफोर सब राजीव गांधी पे हैं तो गली गली में शोर है राजीव गांधी चोर है, है ना।
चोर है,
उसी तरीके से अब की बारी अटल बिहारी से लेके कांग्रेस का हाथ गरीबों के साथ से लेके हर हर modi घर घर modi, इस तरीके का आप देखें तो भारतीय नारों के हिसाब से इंडिया की पॉलिटिकल जर्नी आप देख सकते हैं। लेकिन आंचलिकता और अलग-अलग प्रदेशों में भी बड़ी है, और उसमें जो है कि उन्नीस सौ इक्यानवे में बीजेपी को जबरदस्त सफलता मिलती है यूपी में, लेकिन 93 में जो चुनाव होता है उसमें बहुजन का कॉन्सेप्ट आता है। बहुजन मतलब जो अगड़ी जातियों को छोड़ दें तो जितनी तमाम जातियां और अल्पसंख्यक हैं, हालांकि उस अल्पसंख्यक में शेख सैयद और पठान वगैरह भी आते हैं, बट muslim को
तो ये तो उनकी अगड़ी जातियां हो गई ना उनकी।
हाँ, बट ये है कि मुसलमानों की जो इसमें मुसलमान के जो पिछड़े वर्ग हैं, पसमंदा वर्ग, उनको बड़ा घाटा हुआ, क्योंकि हमारी जो सामाजिक न्याय केंद्रित पार्टियां थी, चाहे OBC केंद्रित हो या dalit केंद्रित हो, उन्होंने hindu वर्ग में, हिंदुओं में तो विभाजन की बात की, लेकिन मुसलमानों में उन्होंने शेख सैयद साहब, सैयद साहबुद्दीन या आजम खान या ये इमाम बुखारी, इनको नेता माना। इनके यहाँ उन्होंने कास्ट की आंतरिक मतलब जो अपेक्षा थी उसको इन्होंने नेतृत्व नहीं दिया, हिंदुओं में किया।
बात नहीं की, इंटरनल
तो बहुजन का जो कॉन्सेप्ट था, बहुजन मीन्स जो मेजोरिटी है, बहुजन का कॉन्सेप्ट पहले भी लोहिया थे, सोशलिस्ट थे, बट सोशलिस्ट वगैरह OBC तक ही रुक जाते थे। हाँ, वो कहते सोशलिस्ट ने बांधी गांठ, पिछड़ा पावे सौ में साठ, the OBC the backward should get sixty out of.
SC st नहीं जाते थे। अच्छा,
तो भारत में सोशलिस्ट पॉलिटिक्स का एक बड़ा वर्ग का मतलब आज के तारीख में OBC पॉलिटिक्स। बहुजन उससे भी आगे गया, उसने कहा कि भाई जो अग्री जाति है, अब ये मोटा मोटी बीस परसेंट ये मानते हैं, वो ज़्यादा है कम है एक अलग बात है इनके हिसाब से। तो इन्होंने कहा कि सौ में अस्सी वोट हमारा, राज तुम्हारा नहीं चलेगा। और बहुजन के कॉन्सेप्ट को इम्प्लीमेंट काशीराम वगैरह ने किया और उस समय मुलायम सिंह भी मिले। तो लोहिया और ambedkar एक साथ मिल रहे हैं। ambedkar वैचारिक तौर से आप देखेंगे कि मान्यवर mayawati आ रही हैं और इधर से मुलायम सिंह आ रहे हैं, तो पिछड़े और dalit भी मिल रहे हैं, माइनॉरिटी भी, चूंकि उस समय बाबरी मस्जिद वगैरह के बाद मुलायम इनके हीरो बन गए थे, मुलायम सिंह यादव, क्योंकि कार सेवकों में गोली चली और उनका फ्रंट से आना हुआ।
गोली चलवाई थी,
नरसिम्हा राव को तो मान लिया गया कि ये कोलैबोरेटर हैं, ठीक है, इस कारण से मुसलमानों का भी वर्ग आ गया। तो ये जो सामाजिक ताना बाना में बीजेपी इक्यानवे के जीत के बाद पिछड़ गई, सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बनी बाय द वे, लेकिन जो मेजॉरिटी ये दो आए तो बन गया। अब उसमें ये तय हुआ कि भाई बारी बारी से, जैसे कि अभी कर्नाटका में हुआ है कि दो दो साल पे कुछ होगा, लेकिन राजनीति में जो एक बार बनता है वो छोड़ना नहीं चाहता है।
सीएम रहे डी शिव कुमार और
mayawati जो थी एक युवा महिला dalit लीडर थी, और जो ये पिछड़े वर्ग में जो एक सामंती पिछड़ावाद है,
सामंती पिछड़ावाद
हर किसी में नहीं है। जो लोहिया थे या बिहार में कर्पूरी ठाकुर थे, ये लोग तो समतामूलक समाज की बात करते थे, लेकिन जो बीपी मंडल हो या मुलायम सिंह हो, ये थोड़े बात तो पिछड़ों की करते थे, लेकिन इनमें एक सामंती प्रवृत्ति भी था कि पिछड़ों के नेता हम हो और हमारे अग्रों से तो ये अग्रे पिछड़े और समतामूलक समाज की बात करते थे, लेकिन जो इनके नीचे जो कमजोर पिछड़ा या dalit था उनसे इनकी अपेक्षा थी कि अब हम, हम आपके सामंती नेतृत्व है, आप हमारा सम्मान करें। तो ये जो फ्यूडल बैकवर्डिज्म का एक छोटा एलिमेंट है जो लोहिया के विरोध में था, उनका सहारा लेता है, वो बिहार में आपको आरजेडी में दिख जाएगा, नीतीश कुमार में नहीं दिखेगा। वो कर्पूरी ठाकुर का मॉडल है, जो खुद नाई समाज से आते थे, बार बार कम्युनिटी से, या बहुत सारे उसमें नहीं आएगा। ये सामंती पिछड़ावाद इस चीज को नहीं एक्सेप्ट कर पाया कि भाई हमने कांग्रेस के ब्राह्मणवादी व्यवस्था को हरा के, बीजेपी के कमंडल को हरा के सत्ता हासिल की, और एक dalit वो भी महिला हमें चुनौती दे रही है।
सीएम है।
तो वो जो एक गेस्ट हाउस इंसिडेंट हुआ जिसमें जो mayawati उस समय की बहुत इमर्ज हो चुकी थी, असर्टिव लीडर थी, दलितों में काफ़ी पॉपुलर थी,
उस पर हम आएंगे। जो ये मतलब जो ये गठबंधन हुआ था इसके टूटने का कारण जो ये फ्यूडलिज्म जो बैकवर्ड कास्ट्स वाला ही जो आप कह रहे हैं एक
जो उसके दबंग पिछड़ी जाति में जो आता है, ये हर रीजन में है।
जातियों का था वो है।
आप देखेंगे कि आ,
मतलब mayawati सीएम की कुर्सी छोड़ना नहीं चाहती थी
वो अब उनका टर्न था, सीएम तो मुलायम सिंह यादव थे, तो समझौते के हिसाब से mayawati को देना था।
कि मैं बनूंगी। अच्छा, मुलायम सिंह यादव थे और तो मुलायम से ये नहीं सहा गया कि ये कैसे,
मतलब खुद वो थे न थे, लेकिन निश्चित तौर पे चुप्पी थी। और परिवार के बहुत सारे जो दबंग नेता थे, उनका जो बिल्कुल जिस तरीके से गेस्ट हाउस इंसिडेंट हुआ, mayawati पे अटैक हुआ,
ये तो गठबंधन टूटने के बाद हुई थी घटना,
ऑलमोस्ट ट्रांजिशन फ़ेज़ में था, उसके बाद ये किया गया था।
उसी के पैरेलल ये जो नारा जिसने कॉइन किया था, ये कोई खादिम अब्बास थे जिन्होंने ये नारा कॉइन किया था, मिले मुलायम काशी राम, हवा में उड़ गया जय श्री राम।
जी। जी।
अब ये जो आपने गेस्ट हाउस कांड की बात की, आ, उस पे मैं इसीलिए मैंने कहा वो थोड़ा डिटेल का वो है विषय। दो जून उन्नीस सौ पंचानवे मीराबाई गेस्ट हाउस, मुलायम ने गठबंधन तोड़ दिया बीएसपी के एमएलए लोगों को अपने साथ लेके। ऐसा कहा गया कि वो बीएसपी के एमएलए को भारतीय जनता पार्टी के कुछ नेताओं की या किसी के सह पे तोड़ने में सफल हुए। उसके बाद उसी भारतीय जनता पार्टी के एक नेता थे ब्रह्मदत्त द्विवेदी,
जी, जिनकी हत्या हो गई बाद में,
जिनकी बाद में हत्या हो गई।
इटावा से थे।
नाम भी द्विवेदी तो ब्राह्मणवादी ही थे अगर मार्क्सिस्ट उसमें हम देखें। ये गेस्ट हाउस कांड था क्या, क्या हुआ था इसमें?
देखिए, जो गेस्ट हाउस कांड था उस समय असेंबली का सेशन चल रहा था। जो आप बता रहे हैं कि बीएसपी के बहुत सारे नेता जो जो विधायक थे उसको मुलायम सिंह ने अपनी तरफ किया था। काफ़ी रोष था। mayawati चाह रही थी कि इन विधायकों को फिर से लाके वापस लाया जाए, इसके लिए वो प्रयास कर रही थी, सक्रिय थी। इस प्रयास को रोकने के लिए, क्योंकि अगर ऐसा होता तो सरकार गिर जाती, क्योंकि mayawati तब तक मुख्यमंत्री नहीं हुई थी और नई नई दलित नेता थी, तो हमने कहा कि ये जो सामंती पिछड़ावाद है, सारा पिछड़ा सामंती नहीं है, एक छोटा वर्ग, उसे ये लगा कि भाई आप जड़ को ही खत्म कर दो।
नहीं थी।
तो ये mayawati के ऊपर जो अटैक था वो एक जानलेवा अटैक था। हुआ ये कि जब चारों ओर से घेर लिया गया, फोन के लाइंस कट कर दिए गए और इस तरह से जब अटैक होना शुरू हुआ, mayawati बिल्कुल अंदर चले गई, गेट अंदर से बंद कर दिया गया, बाकी सब कुछ थे। नसीमुद्दीन साहब सिद्दीकी साहब जो अब नहीं है, वो कहते हैं कि उनकी बड़ी भूमिका थी बचाने में,
सिद्दीकी, हाँ, इन्होंने बोला कि मत करो सपाइयों को।
या और ये बाहर खड़े थे।
लेकिन उस समय ब्रह्मदत्त द्विवेदी जो थे, उनकी बड़ी निर्णायक, चूँकि ब्रह्मदत्त द्विवेदी बहुत ही दबंग प्रवृत्ति के छवि के थे, तो इस कारण से एक प्रभाव था, तो वो सामने आए बचाने में। आ, किताब की एक सीमा होती है शब्दों की, कलराज मिश्र, उनकी भी बहुत बड़ी भूमिका है।
वो भी आए,
और इस तरीके से लेके आ, उस दिन mayawati की जान जा सकती थी।
कपड़े वगैरह भी बाहर,
फाड़े गए, बहुत कुछ कहा गया,
मुलायम के भाई शिवपाल वगैरह लोग भी इसमें थे, ऐसा
सबसे ज़्यादा उसमें नाम लिया गया। आप देखेंगे 2019 में जब बहन जी और अखिलेश यादव साथ में गठजोड़ करते हैं, तो अखिलेश यादव कहते हैं कि बहन जी का सम्मान मेरा सम्मान है और जिन्होंने पीछे भी उन्हें भी हाथों हाथ लिया जाएगा।
अपमान किया है
तो वो इशारा ये कर रहे हैं कि अब मेरे चाचा हमारे साथ नहीं है, जो फिर से आ गए हैं साथ, वो मैनपुरी के चुनाव के बाद जिसमें डिम्पल यादव जीती हैं।
चाचा की तरफ आ गए हैं।
तो कहने का मतलब है कि उस समय जो mayawati पे जो आघात था वो बहुजन एक्सपेरिमेंट का फेलियर था।
ठीक,
इसने ये भी दिखाया कि कागज पे और वैचारिक तौर पे, देखिए सारी की सारी समस्या ही है ना, जब आप हर चीज को एक आर्टिफिशियली एक आइडियोलॉजिकल फ्रेम से देख, आइडियोलॉजी समाज का जो एक साइकोलॉजी है, मनोविज्ञान है, झुकाव है, उसके हिसाब से आइडियोलॉजी उसको समझने का या उसको बांधने का एक माध्यम होता है। आइडियोलॉजी के हिसाब से समाज की सच्चाई नहीं होती है। तो बहुजन में आपने इंटरनल कॉन्ट्राडिक्शंस को नहीं देखा। आप हरियाणा में जो जाट समाज से आते हैं और जो बिहारी, बिहार में जो नाई समाज से हैं, दोनों को बहुजन में शामिल करना चाहते हैं, दोनों में कोई तारतम्यता है? आप हरियाणा में जाएं और बिहार में जाएं, आपको दिख जाएगा क्या? तो ये कॉन्ट्राडिक्शंस को आपने आपने एक फ्रेम दे दिया बहुजन का। गेस्ट हाउस कांड ने उस सारे बहुजन के एक्सपेरिमेंट को तोड़ ही नहीं दिया, उसने क्लियर ये कहा कि ऐसा कोई एक्सपेरिमेंट कुछ समय के लिए चुनावी दृष्टि से, राजनीतिक दृष्टि से एलिट्स के बीच में बन तो सकता है, लेकिन समाज के ताना बाना में यह लंबे समय तक नहीं चल सकता है।
तोड़ दिया, सफल नहीं हुआ। ठीक,
तो ये गेस्ट हाउस जो इंसिडेंट था, उसने केवल बीएसपी और समाजवादी के बीच ही दीवार नहीं खड़ा की जो आज तक है, उन्नीस का एक छोटा समय छोड़ दे तो, उसने ये भी सिद्ध कर दिया कि बहुजन जो थियरी में दिखता है, रियलिटी में it's a bundle of contradictions.
ठीक।
आप muslim समाज में एक बड़े तबके में जाएं, आप देख ले कि उनके बीच में दलितों को लेके क्या भाव है, लेकिन चुनावी दृष्टि से वोट कर सकते हैं।
एक अब हम आगे बढ़ते हैं, जब किताब में ही तो तिलक तराजू और तलवार इनको मारो जूते चार से नारा बदलते बदलते हो जाता है, हाथी नहीं गणेश है, ब्रह्मा विष्णु महेश है, और सर्व समाज के सम्मान में बहन जी मैदान में।
जी।
तारीख है 12 मई 2007। mayawati देश के सबसे बड़े राज्य की मुख्यमंत्री बनती हैं। उनकी पार्टी का नाम बहुजन समाज पार्टी है, परंतु वो इसमें सर्वजन एक्सपेरिमेंट करती हैं। तो ये सर्वजन एक्सपेरिमेंट क्या था?
देखिए, बहुजन से सर्वजन का जो शिफ्ट है।
क्योंकि एक मैं बीच में एक बार फिर रोक रहा हूं, क्योंकि अभी आपने जो बताया कि काशी राम ने जो पूरा ये खड़ा ही किया था, ये बहुजन किया था, और उन्हीं ने अपना हायर चुना था mayawati को, और उन्हीं की हायर जब पहली बार सीएम बनती है तो बहुजन कॉन्सेप्ट के ना बदले सर्वजन एक्सपेरिमेंट से बनती है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो बताएं क्या था ये?
देखिए, जैसा हमने कहा कि 80 का दशक था, उसने जो बहुजन समाज पार्टी की नींव डाली वो एक रेडिकल अम्बेडकराइट फॉर्मूले पे डाली। संख्या की राजनीति तो चुनाव में होती ही है। तो आपने ये कहा कि बहुजन का मतलब जो सवर्ण हैं, अग्रे हैं, उनको छांट दे तो बाकी सब पिछड़े, दलित, अल्पसंख्यक सब बहुजन है। 93 में आपने एक्सपेरिमेंट किया, 95, 95 में गेस्ट हाउस कांड ने उस एक्सपेरिमेंट को तार तार कर दिया, ठीक है। अब उसके बाद क्या होता है कि बीएसपी जब चुनाव लड़ती है तो इस, इसका वोट परसेंटेज 2007 तक बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, लेकिन ये सत्ता रूढ़ीन पार्टी नहीं बन रही है। इसे कभी बीजेपी के साथ आना पड़ रहा है, कभी आ, कहीं और आना पड़ रहा है। तो बहुजन में एक कोर था इनका, और वो कोर इनके दलित का था, और पिछड़ों का एक सबसे निचला वर्ग इनके साथ था, प्रजापति, कुशवाहा का एक वर्ग है, केवट का एक वर्ग है, ये भी इनके साथ आ रहा था। लेकिन बात ये आई कि अगर आपको सत्ता में आना है तो आपको एक संख्या की दृष्टि से थ्रेशोल्ड होता है कि आप बढ़ तो रहे हैं लेकिन थ्रेशोल्ड को जंप करना है। अब यूपी में तो ब्राह्मण बहुसंख्यक हैं, अगर से अगर अगर एक एक सिंगल आप कैटेगरी की बात ना करें, दलित OBC, वैसे अगर केवल जातियों का देखें तो ब्राह्मण सबसे ज्यादा है, उसके बाद उसके आसपास या थोड़े कम जाटव है, जाटव चमार एक साथ आप ले लें।
सबसे ज्यादा अगर देखें एक सिंगल कास्ट
तो ये आया कि उस समय बीजेपी की जो एक्सपेरिमेंटेशन थी उसमें यह हो रहा था कि वो वोट तो बीजेपी को दे रहे थे मंडल के बाद से,
ब्राह्मण वर्ग,
कांग्रेस का जब से पतन हुआ, लेकिन होता यह था कि आप बीजेपी को वोट कर रहे हैं लेकिन बीजेपी अलायंस बीएसपी के साथ कर ले रही है। तो सवाल यह उठा कि भाई हमारा वोट बैकडोर से बैकडोर से क्यों जाए।
जब जाना बीएसपी को ही है,
दूसरा, बीएसपी ने भी यह समझ लिया कि सत्ता में आना है तो ये जो बिल्कुल आना पड़ेगा आपको समाहित जगजीवन राम वाले फॉर्मूले पे ही। और यही हम जगजीवन राम केवल कांग्रेस या गांधी की बात नहीं, जगजीवन राम दलित उत्थान का वो विमर्श दिखाते हैं जिसमें ये माना जाता है कि हमारा जो एम्पावरमेंट है वो समाज के बाकी वर्गों के एम्पावरमेंट से जुड़ा हुआ है। वो वर्सेस नहीं है, ए वर्सेस बी। वो इस बात पे नहीं चल सकता why I am not a Hindu. इस तरह के विमर्श से कटुता बढ़ सकती है, लेकिन जो कमजोर तबका है वो आगे नहीं बढ़ सकता है। तो इन्हें चुनावी दृष्टि से लगा कि साहब हमें आना है, और ये भी देखा गया कि सबसे ज्यादा जो हमारा विरोध है वो लोहियावादी, समाजवादी एक ऐसी पार्टी से है जिसका नेतृत्व सामंती सोच रखता है। बात तो मंडल और लोहिया की करता है, लेकिन जो बॉडी लैंग्वेज है, जो अप्रोच है, कमजोर जातियां, चाहे पिछड़ी कमजोर जातियां हो या दलित हो, उसके प्रति बिल्कुल सामंती है। तो दूसरा आता है तो फिर कॉमन अदर हो गए, जो कांग्रेस के पुराने अगरे वोटर थे वो तो पहले ही देख रहे थे कि भाई कांग्रेस के बाद दूसरी पार्टी आए, और इधर दलितों को लगा कि बहुजन एक्सपेरिमेंट का सच्चाई में कोई बहुत ज्यादा मतलब नहीं है, तो उसमें जो डोमिनेंट कम्युनिटी सेंट्रिक पार्टी थी वो कॉमन अदर बन गई। तो इन्होंने इन्होंने ये सतीश मिश्रा जैसे नेता आए जो पहले वकील थे, बाद में नजदीक आए, इन्होंने ब्राह्मण आउटरीच शुरू किया, ब्राह्मणों ने भी रिस्पॉन्ड किया, क्योंकि बीजेपी याद रखिए 2004 के बाद बीजेपी कमजोर होती है देश के स्तर पे।
बसपा में आए, रैलियां की गई,
यूपी में इनका ग्राफ 2000 से गिरता चला जाता है, 2009 में केवल 10 सीट जीतते हैं
भाजपा।
लोकसभा में, ग्राफ गिर रहा है इनका। 2002 में सरकार इनकी जाती है, 2002 में मुलायम सिंह आते हैं, 7 तक वो रहते हैं। तो 2007 में क्या होता है कि दलित वर्ग तो आता ही आता है, पिछड़ों का एक वर्ग आता है और ब्राह्मणों का भी एक बड़ा वर्ग बीएसपी को सपोर्ट करता है। अब उनको लेना है तो भाई आपने तिलक तराजू और तलवार, जूते मारो इनको चार जैसे स्लोगन दिए हैं। तो politics is an art of possible,
possibilities का गेम है।
तो नया वो स्लोगन आता है, चढ़ गुंडों की छाती पे बटन दबेगी हाथी पे, या आप कहें हाथी नहीं गणेश है, ब्रह्मा विष्णु महेश है, ब्राह्मण शंख बजाएगा हाथी बढ़ता जाएगा।
हाथी पर मुहर लगेगी हाथी पर, ब्रह्मा विष्णु महेश,
तो अब देखिए एक किस तरीके से, और इंडिया की पॉलिटिक्स कितनी क्रिएटिव है, बहुत ही डायनेमिक है।
नारा बदल रहा है।
यूएस की तरह हमारा फ्लैट सोसाइटी नहीं है वेस्ट की तरह, हमारी सोसाइटी में बहुत ही वो जीवंत एक डायनेमिज्म है। तो 2007 में क्या होता है, बहुजन नाम तो रह जाता है लेकिन इसे सर्वजन कहा जाता है, लेकिन इस सर्वजन में भी एक जाति को उतना ज़्यादा अप्रोच नहीं किया जा रहा है, वो है समाजवादी पार्टी का कोर वोट। तो सर्वजन का भी एक्सपेरिमेंट जो है वो भी उस समय की पहल है, लेकिन सर्वजन से बीएसपी का कोर, जैसे केक होता है ना, केक का अपना एक बेस है, बेस तो बहुजन ने बना दिया, अब उस पे topping on the cake layer आपको लाना है, वो सर्वजन ने लाया।
ऊपर चेरी ऑन द केक जो है,
और इस तरीके से 2007 में यूपी जैसे बड़े राज्य में कितने साल के बाद, आई थिंक 1985 के बाद एक पार्टी अपने बल पे मेजॉरिटी में आती है, और एक दलित पार्टी महाराष्ट्र में आज तक नहीं आई, हिंदी पट्टी में अपने बल पे मेजॉरिटी में आती है। जर्नी जरूर काशीराम ने शुरू की, लेकिन सत्ता में आने में एक डिफरेंट स्ट्रेटजी का रोल है। काशीराम का योगदान है चूंकि संगठन है, वो कोर वोट है, लेकिन उसको थ्रेशोल्ड को जो जंप करने वाली बात होती है वो सर्वजन के एक्सपेरिमेंट ने किया। और ये ये भी दिखाता है कि भारतीय समाज में चुनावी सफलता या राजनीतिक सफलता तब तक आपको नहीं मिलेगी जब तक आप सबको साथ लेके चलने की बात नहीं करेंगे।
नहीं करेंगे। बहन जी चुनाव जीत जाती हैं, मुख्यमंत्री बनती हैं, सर्वजन जो एक्सपेरिमेंट है उसमें बहुत सारी जातियों को प्रतिनिधित्व भी देती हैं, परंतु जो
जी। इसमें एक बात और, जहां तक मुझे याद है 2007 में बीजेपी के कुल विधायक शायद 49 या 50 थे, उतने या उससे एक ज्यादा केवल ब्राह्मण विधायक बीएसपी में थे।
ठीक इस सर्वजन एक्सपेरिमेंट क्या था, परंतु जो वो केक का जो बेस है, जो बहन जी का कोर वोटर है, जो जाटव समाज है, उसको कहीं ना कहीं लगने लगता है कि बहन जी जो हैं अब वो डाइल्यूट हो रही हैं।
तो आप समझ सकते हैं सर्वजन का क्या मतलब।
उनको साधने के लिए बहन जी ambedkar की प्रतिमाएं, काशीराम की मूर्तियां, हाथी, ये सब पार्कों वगैरह में करना शुरू कर देती हैं। परंतु इस सब के बावजूद भी बहन जी 2012 का चुनाव हार जाती हैं। आप अपनी किताब में बताते हैं कि जो अभी तक बहुत सारी परियोजनाएं सड़कों की जो हैं उत्तर प्रदेश में, जिनका रिबन काटा जा रहा है, वो 12 से 17 अखिलेश ने किया हो या 17 से 22 योगी आदित्यनाथ की जो सरकार है, इसमें बहुत सारी वो परियोजनाएं हैं जो mayawati के काल में शुरू हुई थी। मैंने जो किताब पढ़ी तो इसका बड़ा एम्फेसिस था कि विकास यदि देखा जाए एडमिनिस्ट्रेटिव उसमें तो 7 से 12 के समय में जितना हुआ है उतना 17 से 22 के बीच में थोड़ा कमतर पड़ जाता है अगर हम देखते हैं इनिशिएटिव्स के उसमें देखते हैं।
इनिशिएटिव्स की बात करें तो।
बहन जी चुनाव हारी क्यों?
जी देखिए, यहाँ पे जब हम mayawati और बीएसपी के बारे में 2007 से 12 का अगर हम अवलोकन करें तो हमें देखना चाहिए कि जो सरकार जब आती है तो निश्चित तौर पे ambedkar पार्क बनते हैं, काशी राम आवासीय कॉलोनीज बनती हैं, बहुत सारी स्टैच्यूज बनते हैं, वो हुआ है, लेकिन केवल वही नहीं हुआ। आप याद रखिए इंफ्रास्ट्रक्चर में ताज एक्सप्रेसवे जो है दिल्ली से आगरा का, वो mayawati के टाइम में हुआ है। फार्मूला वन रेसिंग जो नोएडा में है, देखिए ये ग्लोबल लेवल पे ये चीज़ है, वो mayawati के टाइम में होता है।
जो नोएडा में बना,
तो ऐसा नहीं है कि केवल पत्थरों में पैसे लगाए गए, लेकिन होता क्या है कि
किंग जॉर्ज मेडिकल कॉलेज इसी
बिल्कुल, और दूसरा यूपी जैसे प्रदेश में जो समाजवादी पार्टी के अंदर में गुंडागर्दी बिल्कुल चरम पे पहुंच गई थी, लॉ एंड ऑर्डर बिल्कुल सही होता है, प्रशासन की मौजूदगी दिखती है, लेकिन साथ में क्या होता है, भ्रष्टाचार बढ़ता है।
लॉ एंड ऑर्डर बड़ा शानदार,
सेंट्रलाइज्ड आप काम कर रहे हैं तो करप्शन भी सेंट्रलाइज्ड हो जाता है। जो लोकल नेता वगैरह हैं उनकी बहुत ज़्यादा नहीं चलती है, हर चीज़ सीधा चीफ मिनिस्टर ऑफिस से निर्धारित हो रहा है। ब्यूरोक्रेसी का डोमिनेंस आता है, कार्यकर्ता और आम जनता की सुनवाई कम हो जाती है। बहुत लोग जो बीएसपी से टूट के बाहर गए उनका ये भी मानना है कि काशीराम नहीं थे इनको डिसिप्लिन करने के लिए, तो इनको एक फ्री हैंड मिल गया। अब mayawati जब सत्ता में आती हैं तो mayawati के पॉलिटिकल लीडरशिप के कल्चर में एक चेंज आता है, इस बात को समझना जरूरी है। जो 1980 के बाद और 90 की mayawati हैं वो सड़कों पे दिखती हुई mayawati हैं। ये वो mayawati हैं जो घर घर में dalit लोगों के घर में जा रही हैं। ये वो mayawati हैं जो स्टेज पे जाती हैं छोटे छोटे सभाओं में लोगों से मिल रही हैं। ये वो mayawati हैं जो एक्सेसिबल है। सात के बाद की जो mayawati हैं
नोटों की माला पहन रही हैं।
वो ठीक है, उसमें भी dalit समाज को उसमें कोई दिक्कत नहीं, वो तो कह रहा है भाई हमारा एक एस्पिरेशन है, क्या दिक्कत? दिक्कत ये है पैसे, पैसे के बल पे तो काशीराम भी, उनका भी कहना था हमारी पार्टी के पास पैसे नहीं है तो हम राज्यसभा में पैसे लेंगे धन्ना सेठों को और भेजेंगे, और उससे हाँ वो खुलेआम कहते थे।
अच्छा।
अपॉर्चुनिज्म जो है एक बहुत ही सही अपॉर्चुनिज्म को वो जस्टिफाई करते थे। हमारे पास पैसे नहीं है, आपके पास पैसे हैं तो आप राज्यसभा जाएं, विधान परिषद जाएं और आपके पैसे से जो डिजर्विंग कैंडिडेट है उसको हम चुनाव जीतेंगे। ये काशीराम पैसों के मामले में, लेकिन mayawati के समय में क्या होता है कि काशीराम के मामले में एक्सेस हर किसी का है। mayawati के टाइम में पहला तो mayawati की पब्लिक लाइफ लिमिट होती है। अब वो सड़कों पे जाके आंदोलन या एक्टिविज्म तो छोड़ दीजिए, सत्ता में है, उनका विजिबिलिटी कम होता है, एक्सेसिबिलिटी क्लोज हो जाती है, वो एक कोटरी से घिर जाती है। और इसमें सारा का सारा ठेकरा जो है सतीश मिश्रा पे कि साहब ये एक ब्राह्मण एडवाइजर से घिर गई, जबकि बात केवल सतीश मिश्रा की बात है।
चला रहा है।
लेकिन सवाल है कि mayawati का भी एक जो लीडरशिप का तरीका है वो उसके बाद से बदल जाता है। दूसरा क्या है कि उस समय में पहली बार एक दलित पार्टी सरकार में अपने बल पे बनी है, सर्वजन की बात है, लेकिन हमने जो 2012 में फील्ड वर्क किया कि क्यों हारी, उसमें ये बात अक्रॉस कास्ट मुसलमानों में, पिछड़ों में और अगरों में आया कि साहब SC st एक्ट का दुरुपयोग हुआ, ऐसा लोग बताते हैं। हमेशा कुछ जेन्युइन होता है, कुछ बनावटी होता है, लेकिन ये एक परसेप्शन बन गया। तो उससे क्या हुआ कि लोगों ने एक विकल्प ढूंढना शुरू किया। बीजेपी, जो हमने कहा कि 14 के पहले बीजेपी यूपी में 2002 के बाद कमजोर होती जा रही है, तो बीजेपी में किसी का भरोसा नहीं है कि mayawati को हरा कौन सकता है। हमने पूछा कि बहुत सारों से पूछा कि भाई आप बीजेपी के कोर वोटर हैं अगर, तो सपा को आपने क्यों वोट दिया? तो उन्होंने कहा क्योंकि सपा ही हरा सकती थी, बीजेपी में हमें वो दम कम नहीं।
अच्छा, बीजेपी के कोर वोटरों ने बारह में सपा को भी वोट दिया।
12 तक बीजेपी खासकर विधानसभा चुनाव में ग्राफ बीजेपी का गिर रहा है पिछले 10 साल में। 2004 में आपका केंद्र से सरकार जाता है, 2002 में, दो, दो में राजनाथ सिंह जब मुख्यमंत्री थे वो कार्यकाल समाप्त होता है, तब से तो आपका सीट कम हो रहा है, शेयर कम हो रहा है, वोट परसेंटेज कम हो रहा है। तो हुआ कि इसको हटा सकता है तो मुसलमान अब आपसे बिदके हुए हैं, पिछड़ों का एक बड़ा वर्ग विदका हुआ है, अगरों का एक बड़ा वर्ग विदका हुआ है, हर किसी को लग रहा है कि इसमें दुरुपयोग हो रहा है। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि दलितों के बीच में जो गैर जाट और गैर चमार दलित है, खासकर पासी और खटिक और वाल्मीकि, इनको लगता है कि साहब बात तो आपने दलित और अम्बेडकराइट समाज की की, लेकिन जब लाभ पहुंचाने का थाने में किसकी सुनवाई, जाटव या चमार, ठेके ठेकेदारी थोड़े बहुत जो मिल रहे हैं हरिजनों में, दलितों में किसको, जाटव या चमार।
जाट और चमार।
उसके बाद जो काशीराम आवासीय कॉलोनी, और मुझे फील्ड वर्क में बुंदेलखंड से लेके पूर्वांचल से लेके पश्चिमी उत्तर प्रदेश में बताया जा रहा है, काशीराम आवासीय कॉलोनी में जो घर आवंटन हो रहा है किसको ज्यादा मिल रहा है, जाटव चमार। कम से कम ये धारणा है। उसके बाद आप ambedkar ग्राम बनाते हैं, ambedkar विलेजेस, जिसको ज्यादा फंड मिलेगा वो ज्यादा जाटव चमारों के हैं। तो इस तरीके से दलित समाज का एक बड़ा हिस्सा गैर जाटव गैर चमार दलित आपसे नाराज है। बाकी जो पिछड़ों का दबंग तबका है वो तो आपसे नाराज ही है, समाजवादी पार्टी उसका, उसकी अपनी पार्टी है। मुसलमानों को लग रहा है कि समाजवादी पार्टी वाली बात नहीं है यहाँ पे, और SC st एक्ट का भी दुरुपयोग है, और अपर कास्ट को भी लगने लगा कि भाई ये जो सरकार है सर्वजन वाली बात वो दिखी नहीं। और mayawati को कहा जा रहा है कि हर तबका नाराज है, mayawati को कहा जा रहा है कि पत्थर पे पैसे लगा रहे हैं और ब्राह्मणों के द्वारा आप चलाई जा रही हैं, मीडिया भी हॉस्टाइल उनको मिल रही है। तो परसेप्शन में mayawati जो है बैटल लूज कर रही है। बीएसपी का जो मॉडल है वो मीडिया को नहीं, social media तो उस समय तक इमर्ज ही हो रहा था, थी नहीं, मीडिया को भी ये लोग नहीं, बीएसपी पुराने मॉडल में थे कि भाई काशीराम का मॉडल था कि चुपचाप कार्यकर्ता काम करेगा, शोर नहीं मचाएगा, संगठित रहेगा और वो चुनाव में दिखेगा।
वो जमाना बदल रहा है, क्योंकि पूरे समाज में आपके अगेंस्ट में जा रहा है, आप पब्लिकली उस नैरेटिव को काउंटर नहीं कर रहे हैं। और इसका नतीजा निकलता है कि बारह में, जैसे सात में एंटी समाजवादी पार्टी का जो ध्रुवीकरण बीएसपी की तरफ होता है, इसी तरह बीएसपी के अगेंस्ट का ध्रुवीकरण समाजवाद, क्योंकि बीएसपी बीजेपी नैरेटिव में जीतने वाली पार्टी नहीं मानी जा रही है।
पार्टी नहीं
इस तरीके से बारह के चुनाव में बीएसपी जो है चुनाव हार जाती है और फिर समाजवादी पार्टी अपने बल पे 403 में लगभग 224 सीट लाके, इनको 403 या 5 4 सीट आया था, वो 424 सीट लाके, इनसे ज्यादा सीट लाके चुनाव जीतते है, सॉरी 224 लाके चुनाव जीतता है।
चुनाव 224। अब इस किताब की हेडिंग में जो दूसरा नाम है modi, हम उसकी तरफ बढ़ते हैं। तो आप अपनी किताब में देते हैं कि डिफाइंग पॉपुलर एनालिसिस, भाजपा और नरेंद्र modi ने दलितों में जो सब कास्ट्स हैं और जो OBC में भी सब कास्ट्स हैं, उन जातियों के वोटिंग में सेंध लगाई है और जबरदस्त सेंध लगाई है जो 2014, 17, 19, 22 में लगातार बढ़ रही है। एक तो पहले जरा जनता को बता दें कि जैसे दलितों में भी जो सब कास्ट्स और OBC में भी जो सब कास्ट्स का क्या कॉन्सेप्ट है। दूसरा, नरेंद्र modi ये सेंध लगाने में कैसे सफल हुए हैं, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के बारे में एक आम धारणा, मतलब प्री 2014 कहें या अब तक, जैसे कहीं कहीं सुनने में आता है पुराने लोग हैं कि बामन बनियों की पार्टी है, ऐसा कहा जाता है।
जी।
तो क्या कारण है इन चीजों के?
देखिए, 2012 में बहन जी चुनाव हार जाती है। चुनाव हारने के बाद भी जो विपक्ष की एक भूमिका होनी चाहिए कि वो बहुत ही सक्रिय सार्वजनिक राजनीतिक जीवन में जाए, अपनी पॉलिटिक्स को समाज में ले जाए, अपने तबकों में ले जाए। बहन जी क्या करती हैं कि धीरे धीरे वो पृष्ठभूमि के पीछे जाती हैं, वो वो और ज़्यादा इनएक्सेसिबल होती हैं, उनसे मिलना, ये कार्यकर्ताओं का जो बहुत लोग हैं भी और छोड़े भी उन्होंने कहा, उनका एक्सेस कम होता है, विजिबिलिटी कम होती है।
बैकडोर में चली जाती,
और ये वो भी समय है जब आप देखेंगे 1990 मंडल के बाद जो सामाजिक न्याय केंद्रित पार्टियों का उदय होता है, उनसे भी पिछड़े और दलित का एक बड़ा वर्ग डिसइल्यूजन हो रहा है। क्यों हो रहा है? अब समाजवादी पार्टी सत्ता में आती है और आप जो है पिछड़े वर्ग का नेतृत्व का दावा कर रहे हैं, तो पिछड़े में केवल एक दो जाति तो नहीं हो सकती। लेकिन धारणा क्या जा रही है कि जब सपा आती है तो पिछड़ों की एक दबंग जाति को उसका लाभ मिल रहा है, और उसके अलावे मुसलमानों को मिल रहा है। यह धारणा है जिसमें एक सच्चाई भी है और एक उसका एक परसेप्शन भी है।
हाँ दिखता है कि जैसे जब भी सपा की सरकार आती है तो कहते हैं यादव समाज जो है उसका वर्चस्व हो जाता
और जब बीएसपी आती है तो बाकी दलितों को बाकी की तो बात दिखता है कि जो जाटव चमार है उनकी सुनवाई है और मुसलमानों की है। तो बाकी नॉन यादव पिछड़ा कहाँ जाए और नॉन जाटव नॉन चमार दलित कहाँ जाए? और आप एक बार नहीं कई बार सत्ता में आ गए हैं नब्बे के बाद। तो हमने कहा ना कि एक विचारधारा आइडियोलॉजी से आप चीजों को देखें और एक अपने रोजमर्रे के अनुभव से, एवरीडे एक्सपीरियंस से देखें, जो मासेज देखती है, एलिट नहीं देख पाता है। मतलब एलिट तो किसी भी तबके का हो, उसको एक एलर्जी है सच्चाई को ग्राउंड से देखने में,
एक्सेप्ट करनी।
एलर्जी है कि वो एक्सप्लोर भी नहीं करना चाहता है। अब नतीजा ये होता है कि इस समय राष्ट्रीय पटल पे यूपीए दो बार पावर में रहने के बाद उसके अगेंस्ट में एक गवर्नेंस की क्राइसिस का और दूसरा मल्टीपल करप्शन का ये चार्ज लगा हुआ है। Two G, three G, Coalgate, all sort of scam आ रहे हैं।
हाँ।
जो प्रधानमंत्री हैं उन्हें वीक प्रधानमंत्री माना जा रहा है कि रियल पावर उनके पास नहीं है, इनिशिएटिव्स नहीं लिए जा रहे हैं। ये वो समय है जब करप्शन एक बड़ा इमर्ज होता है। तो ऐसे में लोगों को लगता है कि एक फ्रेश अल्टरनेटिव चाहिए। तो पार्टी तो फ्रेश नहीं है, लेकिन नरेंद्र modi उस समय एक फ्रेश चेहरे अल्टरनेटिव के तौर पे आते हैं। अब चूंकि वो किसी ब्राह्मणिकल कम्युनिटी से नहीं आते हैं, वो खुद पिछड़े हैं, तो पिछड़ों का और दलितों का एक वर्ग आता है। चूंकि करप्शन के अगेंस्ट में है तो उनकी इमेज भी उस मामले में की है कि भाई अगेंस्ट एक पुरुष एफिशिएंट है, विकास पुरुष है।
एफिशिएंट एडमिनिस्ट्रेटर है,
और उस टाइम में यह भी आने लगा कि चाहे सामाजिक न्याय की पार्टी अंबेडकरवादी हो या लोहियावादी हो, ये एक जाति के अलावे muslim पक्ष का तुष्टिकरण कर रही है, तो हिंदुत्व की भावना भी गैर यादव पिछड़ों में और गैर जाटव गैर चमार दलितों में आती है। तो हिंदुत्व भी आ रहा है। तो हिंदुत्व, विकास, बोल्ड लीडरशिप, एफिशिएंट, नॉन करप्ट, सबाल्टर्न, सारे फैक्टर्स आप एक साथ देखें तो एक फ्रेश चेहरे modi जी में दिखता है और उसका लाभ बीजेपी को दिखता है।
जाति का एंगल
और 2014 का जो चुनाव है उसमें आप देखेंगे कि बहुत बड़ी संख्या में अगड़े तो आते ही हैं, पिछड़ों का और दलितों का वोट यूपी में बीजेपी को मिलता है। यहां तक कि जाटवों का भी एक हिस्सा जो है चौदह में लोकसभा में बीजेपी को वोट दे रहा है।
modi पर गिरता है,
और ये वो समय है जब सबल्टर्न हिंदुत्व जो अंदर ही अंदर था वो धीरे धीरे सामने आना शुरू होता है। क्योंकि अभी जो लीडर है वो ब्राह्मणिकल कम्युनिटी से नहीं आ रहा है, वो सबल्टर्न कम्युनिटी से आ रहा है और इसका एक सिंबॉलिक मैसेज जाता है ये जो सामाजिक न्याय की पार्टी है, उन्हें muslim तुष्टीकरण के तौर पे मेजॉरिटी ऑफ बैकवर्ड और मेजॉरिटी ऑफ dalit के द्वारा देखा जा रहा है। तो उसके रिएक्शन में इसी सबल्टर्न कम्युनिटी, चाहे OBC हो या dalit हो, हिंदुत्व की भी बात आती है और वो modi में Hindutva, anti corruption, efficient administration, bold, सब कुछ को देखता है। और 14 में इस तरीके से आप देखेंगे सबल्टर्न हिंदुत्व का यूज नहीं हो रहा है, बट उसकी पृष्ठभूमि बन रही है।
पर वो दिख रहा है in action,
बिल्कुल,
it is in action.
हाँ,
तो ये सब कारण रहे प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जो इसमें सेंध लगा पाते हैं।
10 सीट से आप सीधा 73 सीट पा जाते हैं 80 में।
तिहत्तर सीट पे गए, फिर विधानसभा में भी आप 323 सीट पा जाते हैं।
बिल्कुल
ठीक, अब हम जब इस पे जब आगे चलेंगे, क्योंकि कुछ चीजें छूट जाएं जो जनता ताकि किताब खरीद के पढ़े भी। जो तीसरा पात्र है किताब के टाइटल में, azad, आपने बताया कि mayawati जो है वो इलेक्टोरल dalit एस्पिरेशंस को रिप्रेजेंट करती हैं, चुन के आती हैं।
जी,
आपने अपनी किताब में अपने फील्ड वर्क के बारे में लिखा है कि जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश का जो जाटव समाज है, चाहे जो, जो ओल्ड है, जिनकी आयु है, उनके मन में कहीं ना कहीं इतनी सब चीजों के बाद भी mayawati के लिए दिल में एक सॉफ्ट कॉर्नर है।
बिल्कुल
उनका यही कहना है कि हम वोट तो mayawati को ही देंगे।
जी।
आप अपनी किताब में यह भी बताते हैं कि उत्तर प्रदेश में ही सहारनपुर में यदि चंद्रशेखर azad जो रावण है, इसकी जो भीम पार्टी है, ऐसे ही पूर्वांचल में कोई श्रवण कुमार निराला हैं जो ambedkar जन मोर्चा चलाते हैं, बुंदेलखंड में दादू प्रसाद हैं, बहुजन मुक्ति पार्टी चलाते हैं। चंद्रशेखर रावण की जो छवि है जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश में है या ऑल ओवर यूपी में जहां भी इनका वो होगा, हिट एंड रन लीडर की है। तो जो तबका जो आपको ग्राउंड वर्क में दिखता है, जो बुजुर्ग हैं, जो बसपा को, बहन जी को वोट देंगे, और दूसरा जो युवा है जो एजिटेशनल पॉलिटिक्स में बिलीव करता है, तो क्या पूरे उत्तर प्रदेश का जो युवा वर्ग आता है इस जाति वर्ग से, क्या वो रावण के साथ खड़ा है?
देखिए, इसके सवाल के लिए हम फिर से थोड़ा बीएसपी को समझें। 80 और 90 में जो बीएसपी का, अ, मेन जो, अ, अ, प्लैंक था वो था politics of self respect. Development वगैरह सेकेंडरी था, प्राइमरी था कि ये सम्मान की लड़ाई है। जो dalit वर्ग में स्टिग्मा है, ह्यूमिलिएशन है, उसके 2007 तक आते आते आप देखेंगे खासकर यूपी में dalit जो है कॉन्फिडेंट है। बीएसपी जरूर कमजोर हुई है, लेकिन जो उसका प्राइम जो उसका मोटिव था सेल्फ रेस्पेक्ट की, उसको उसने पूरा कर दिया।
अचीव किया।
और ये किसी भी कमजोर कम्युनिटी में होता है, पहला वो सम्मान की बात करता है। अब जब सम्मान हो गया है तो एक मिडिल क्लास भी है, तो अब पॉलिटिक्स ऑफ एस्पिरेशन हो रही है। अब बीएसपी, ये जो transition from self respect to aspiration हुआ है, इस लड़ाई में बीजेपी, सॉरी बीएसपी और बहन जी हार जाती है या कमजोर पड़ जाते हैं, क्योंकि जो नया वर्ग है, नया जनरेशन है, आप एस्पिरेशन की बात तभी करेंगे जब आप में सेल्फ रेस्पेक्ट का जो बुनियाद है वो समाहित हो चुका होगा। तो ये एस्पिरेशन तब होता है किसी भी कम्युनिटी में जब उसमें मिडिल क्लास का राइज होता है। मिडिल क्लास का जब राइज होता है तो वो कहता है कि साहब आत्मसम्मान की बात हम भी करते हैं, हम भी एक अपने दलित विमर्श की बात करते हैं, लेकिन आप ही हमारे नेता क्यों और यही पार्टी हमारी पार्टी क्यों? क्योंकि मिडिल क्लास एस्पिरेशन में आते ही मतलब कि बात तो सब कर रहे हैं उत्थान की, एम्पावरमेंट की, लेकिन बात फिर कहते हैं नेता तुम क्यों, हम क्यों नहीं, ये पार्टी क्यों, वो पार्टी क्यों नहीं। एस्पिरेशन है ना, ये हर पार्टी में होती है। अग्रों में पहले हो गया, पिछड़ों में बाद में हुआ, दलितों में और अभी हो रहा है। तो इसमें तो एक जनरेशनल फर्क आता है। तो एक जो विखंडन है दलित विमर्श का, वो जो अंबेडकराइट आइडियोलॉजी है उसी के अंदर में होता है और वो जनरेशनल होता है। उसमें जो चंद्रशेखर azad है नई पीढ़ी के नायक के तौर पे उभरते हैं।
ऑल ओवर यूपी
नहीं, ये बाद में हम आएंगे। एक तरीके से उनका प्रभाव तो यूपी के बाहर भी है। अगर आप सोशल मीडिया प्रेजेंस देखें या दलित यूथ की बात देखें तो कम से कम हिंदी पट्टी में लोग जैसे ओवैसी को मानते हैं, चुनाव तो हर जगह नहीं जीत पाते हैं लेकिन एक आइकन है, तो उस तरीके से एक पैन इंडियन आइकन जो यूथ लीडर में ही इज एन आइकन, उससे डिनाई आप नहीं कर सकते। लेकिन इंपैक्ट का एक कोर होता है रीजन, हर सर्किल का, वृत्त का एक केंद्र होता है, सेंटर होता है। तो उनका कोर जो है पश्चिमी उत्तर प्रदेश है, खासकर मेरठ, मुजफ्फरनगर, शामली, सहारनपुर, जो गन्ना वाला बेल्ट है वो उसमें सबसे ज्यादा इंपैक्ट है।
ये जो पांच छह जिले हैं जो ये,
तो एक तो ये विखंडन होता है, लेकिन क्या वो सारे यूपी के यूथ को रिप्रेजेंट करते हैं? सोशल मीडिया के तौर पे शायद करते हैं, जैसे ओवैसी मुसलमानों को करते हैं, लेकिन ओवैसी का कितना इंपैक्ट है आप भी जानते हैं चुनाव में खासकर।
हाँ,
प्रोटेस्ट की राजनीति की जो बात है वो भी एक दलित पॉलिटिक्स कैसा हो उसकी लड़ाई। अब mayawati प्रोटेस्ट की राजनीति से पीछे चली गई या उनका नेचर बदल गया।
ऊपर आ गई है।
जो 80 और 90 की mayawati और 2007 के बाद की mayawati है उनके, तो उस वैक्यूम को ये फिल करने की कोशिश कर रहे हैं। तो दलितों के ऊपर अगर कोई अत्याचार होता है या उत्पीड़न होता है, ये तो भारतीय समाज की पुरानी, इस पे सावरकर हों, गांधी हों, ambedkar हों, सबने इस पे ये किया है, एजिटेट किया है। लेकिन उसका प्रोटेस्ट उसके अगेंस्ट में जो हो उसमें mayawati कमजोर पड़ती है और वो एक स्पेस देता है चंद्रशेखर azad, azad जैसे या जिग्नेश मेवानी ले लें, आ, ऐसे नेताओं को एक अपनी जगह बनाने की। तो ये प्रोटेस्ट और मूवमेंट के तौर पे आइकन बनते हैं। लेकिन जब चुनाव की बात आती है तो वही dalit तबका और यूथ भी, यूथ जो इनको आइकन मानता है, चुनाव में इनको एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, क्योंकि वहां वो फिर देखता है कि थोड़ा व्यवहारिक बनिए। तो आप हमारे प्रोटेस्ट के लीडर हैं, आप हमारे मूवमेंट के लीडर हैं, लेकिन आप हमें वोट और चुनाव के लीडर नहीं।
वोट के लीडर नहीं है।
और यही कारण है, यही नहीं कि चुनाव के लीडर नहीं, यहां भी है। सहारनपुर में इंसिडेंट होता है, वहां गुजरात में ऊना में इंसिडेंट होता है, भीमा कोरेगांव महाराष्ट्र में इंसिडेंट होता है, फिर यूपी में लखीमपुर और फिर हाथरस में इंसिडेंट होता है। सब जगह चुनाव होते हैं और वहां का एक बड़ा तबका और दलितों का भी बीजेपी को वोट करता है। बीजेपी के खिलाफ होता है लेकिन वोट में बीजेपी को दलितों का भी एक बड़ा हिस्सा। हाथरस में तो बीजेपी एक लाख दस हजार के मार्जिन से जीतती है।
और हाथरस वाला तो बाद में फेक भी
और हाथरस में जो वाल्मीकि हैं, जब हमने अपने फील्ड वर्क में पूछा कि साहब आप वोट क्यों देंगे और बाद में भी पूछा क्यों दिए, उनका कहना था कि भाई पार्टी तो ये दलितों पे अत्याचार तो पहले से होता है, इसे बीजेपी के साथ हम नहीं जोड़ रहे हैं, हिंदुत्व के साथ नहीं जोड़ रहे हैं, जैसा कि dalit एलिट या जब बाकी एलिट आइडियोलॉजी से देखते हैं अनुभव में, वो ये देखते हैं कि ये पार्टी हमारा आ, मतलब कि हमें अप्रोच भी करती है, हमें आ, काफ़ी सम्मान भी देती है और हमारा ध्यान भी रखती है, तो हम उसको प्रेफर करते हैं।
चाहता
और जो बीजेपी विरोधी अम्बेडकराइट यूथ है वो कहता है azad हमारे मतलब कि गर्व है, वो हमारे नेता हैं, लेकिन वो हमारे प्रोटेस्ट के नेता हैं, मुद्दों के नेता हैं। चुनाव के नेता में उनके आने से वोट बटेगा, वो फिर या तो बहन जी को देंगे या बाकी पार्टियों को
तो अभी जैसे आपने बताया कि फ्रेगमेंटेशन है इस dalit पॉलिटिक्स के जो सो कॉल्ड लीडर्स हैं और इस समाज में भी।
देंगे। इस फ्रेगमेंटेशन में देख लीजिए, एक तो जनरेशनल फ्रेगमेंटेशन है within Jatav Chamar community, Chandrashekhar Azad Bhim army एक वो हो गया। दूसरा फ्रेगमेंटेशन जो है सब कास्ट के बेसिस पे है, जाटव चमार की अपनी पॉलिटिक्स है और जो बाकी यूपी में तो छियासठ dalit जातियां हैं, उसमें पासी की अलग है, खटिक की अलग है, वाल्मीकि की अलग है, ठीक है, धोबी की अलग है, और बाकी तो
हाँ, छाछठ नॉन जाटव जो dalit हैं।
हाँ बाकी तो बहुत सारे इनविजिबल हैं, उनकी अलग है। उसमें बीजेपी की बहुतायत है, थोड़ी बहुत समाजवादी पार्टी ने भी गेन किया है, बट बीजेपी की बहुतायत है। तीसरी जो बड़ी इंटरेस्टिंग है जिसकी आपने बात की, वो है कि विद इन पोस्ट बीएसपी जो अम्बेडकराइट है, जो बीजेपी विरोधी है, उसमें एक आंचलिक चेहरा भी आ रहा है। तो उनके हिसाब से अगर पश्चिमी उत्तर प्रदेश में भीम आर्मी और चंद्रशेखर azad है जो सबसे लोकप्रिय हैं, तो पूर्वी उत्तर प्रदेश में भी नए आइकन उभर रहे हैं। श्रवण कुमार निराला जो जोनल कोऑर्डिनेटर थे, काफी पावरफुल थे, यूथ है, बीएसपी में रहे हैं, उनकी अपनी पार्टी है, वो मोबिलाइज कर रहे हैं, गोरखपुर केंद्र है उनका। जो दद्दू प्रसाद हैं वो बुंदेलखंड में यही काम कर रहे हैं। और ये सब लोग ऊपरी तौर पे तो बाबा साहब और मान्यवर और दलित यूनिटी की बात करते हैं, लेकिन जब इनसे बात करें तो इनके मॉडल में और ये एक दूसरे को प्रतिद्वंदी भी मानते हैं। अब श्रवण कुमार निराला जी के अनुसार चंद्रशेखर azad एक ट्रबल मेकर लीडर है, जो दलितों की स्थिति को बिना समझे हुए भड़काते हैं और वो चले जाते हैं, दलित जेल जाता है मनुवादी पार्टियों के द्वारा, बीजेपी के द्वारा। तो उनका कहना है ये दलित फॉर्मूला नहीं चलेगा। मान्यवर ने कहा था कि संस्थागत चेंज करो, स्थिति के हिसाब से राजनीति करो। तो वो कहते हैं कि वो हम कर रहे हैं कि लॉन्ग टर्म लड़ाई है, दद्दू प्रसाद भी उसी की बात कर रहे हैं। फिर दूसरा ये भी कहते हैं, हमारे इंटरव्यू में हमने किताब में लिखा भी है और उन्हें आपत्ति भी नहीं थी, श्रवण कुमार निराला जो पूर्वी उत्तर प्रदेश को रिप्रेजेंट करने का दावा कर रहे हैं और एक यूथ है, वो यहाँ तक कह गए कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश के जो दलित नेता हैं वो स्वार्थी होते हैं, फायदे की बात करते हैं।
वेल ऑफ भी हैं
अब होते हैं या नहीं होते हैं, कहने का मतलब है कि जो दलित विमर्श का विखंडन हो रहा है उसमें अब एक रीजन ही नहीं है कि यूपी और महाराष्ट्र, ये विद इन यूपी भी आंचलिकता भी आ रही है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश का दलित विमर्श, पूर्वी उत्तर प्रदेश का दलित विमर्श, अवध का द, दलित विमर्श जो पासी डोमिनेटेड है, बुंदेलखंड का दलित विमर्श, ये सब अब ऑटोनमस हो रहा है।
बुंदेलखंड,
ये ऊपर से ambedkar और काशीराम की बात करते हैं, लेकिन ये भी कर रहे हैं ऑथेंटिक दलित कौन है, आपस में ये तो जाति के और उपजाति के आधार पे, जनरेशन के आधार पे और आंचलिकता के आधार पे, हर आधार पे दलित समाज का विखंडन हो रहा।
इनमें भी आपस में ही चल रहा है,
ये विखंडन मिडिल क्लास के राइज के कारण हो रहा है। ये दिखाता है दलित विमर्श में एस्पिरेशन आया है और ये दिखाता है कि दलित मिडिल क्लास अब इतना कॉन्फिडेंट है बाकी जातियों की तरह, सवर्ण या पिछड़ी, कि उसे अब ये नहीं लगता है कि हमें किसी एक नेता या एक पार्टी को फॉलो करना है।
भरोसे बैठना चाहिए। हम अंतिम सवाल, अच्छी बात है, हम अंतिम सवाल की तरफ बढ़ते हैं।
और ये लोकतंत्र के लिए अच्छी बात है।
2024 का चुनाव अगले साल है लोकसभा का। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi तीसरी बार प्रधानमंत्री पद के दावेदार होंगे। 2024 का जो लोकसभा चुनाव है उसे आप किस हिसाब से देखते हैं कि वो नरेंद्र modi और भारतीय जनता पार्टी के लिए क्या केक वॉक होने वाला है, कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा। और जो आपका फील्ड, जैसे जो मैं आपके इंट्रोडक्शन में एक चीज रह गई हो, पिछले तेरह चौदह सालों से आप ग्राउंड पे ही हैं।
जी।
आप चूंकि अपने आप को सेफोलॉजिस्ट एक टर्म है वो नहीं यूज करते हैं, पर वास्तव में देखें तो आप हर लगभग जितने election हुए हैं, और यूपी में तो लगातार 2009 से जितने चुनाव हुए हैं ऑन ग्राउंड आपने देखा है। सहारनपुर के दंगों में आप वहां लाइव थे, आपके सर पे चोट भी लगी थी यदि मेरी याददाश्त गलत नहीं है।
जी। जी।
तो 2024 के चुनाव को आप कैसे देखते हैं ये?
देखिए, यूपी के अगर राष्ट्रीय संदर्भ में देखें तो बिहार बंगाल में सीटें कम होंगी। यूपी में बहन जी अगर नहीं आती हैं, जिसके जो लग रहा है, तो सीटें थोड़ी बढ़ेंगी। तो ओवरऑल शायद सीट थोड़ी कम हो, लेकिन अपोजिशन यूनिटी जो है मेढक को तोलने वाली बात है। किसी स्टेट में तो कर सकते हैं, पैन इंडियन कोई एक टेम्पलेट या मॉडल नहीं है। तो लग रहा है कि सीटें कम होंगी लेकिन भाजपा रिपीट करेगी। बट यूपी में मुझे लग रहा है कि जहां तक दलितों की बात है, एक बड़ा हिस्सा जो है अभी भी गैर जाटव गैर चमार का बीजेपी के साथ रहेगा। पासी और खटिक दलित का एक हिस्सा 2022 में समाजवादी पार्टी की तरफ गया था। 24 के चुनाव में modi फैक्टर एक पुल फैक्टर की काम करता है, और जो हमने विखंडन की बात की वो बीजेपी में आएगा। लेकिन जो नैरेटिव है उसमें शोर से आप एक गेस करते हैं। नैरेटिव में चंद्रशेखर azad, श्रवण कुमार निराला, दद्दू प्रसाद, ये सब राइवल है। दलित वोट जो है वो बिखर रहा है, उसका एक बड़ा हिस्सा हिंदुत्व की ओर जा रहा है, वो सबल्टर्न हिंदुत्व की ओर जा रहा है, वो बीएसपी से दूर भी जा रहा है। लेकिन अम्बेडकराइट फ्रेगमेंट जो है, जो यूनाइटेड दलित को कमजोर कर रहे हैं, वो क्या होगा कि शोर बहुत रेज करेगा एंटी बीजेपी, तो लगेगा ऐसा कि दलितों में एंगर है, परंतु वोट बीजेपी को जाएगा।
परंतु वोट बीजेपी,
ये परसेप्शन और रियलिटी की बात है। जितना विखंडन है उतने शोर वाले हैं और उतने हो जाएंगे।
चूंकि आपने इतना पढ़ा है, मेरी आपसे वैसे भी ऑफ द रिकॉर्ड बातचीत होती ही रहती है, और परंतु फिर समय की भी मर्यादा है और सारी चीज़ें हम किताब की यहीं डिस्कस कर देंगे तो फिर ये किताब जो आपने लिखी है इसे खरीदेगा कोई क्यों, हर कोई वीडियो देख लेगा। तो आप सब लोगों से यही है कि यदि आप लोग भारतीय राजनीति को समझना चाहते हैं तो इस किताब के अलावा जो सज्जन कुमार जी हैं इनके आर्टिकल्स छपते रहते हैं, इनको फॉलो करना शुरू कीजिए। Twitter का इनका हैंडल आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। भारतीय राजनीति में इनकी आयु में मैंने बहुत कम लोग देखे हैं जो इस तरीके की पकड़ रखते हैं, और उसका एक ही कारण है, ये बायो में सरकास्टिक लिखते हैं कि मैं आर्म चेयर एस्पायरिंग इंटेलेक्चुअल बनना चाहता हूं, 2009 से ग्राउंड पे ही घूम रहे हैं। ये किताब कवर इसका बड़ा सुंदर सा है, आप सबको मेरे हाथ में दिख रही होगी, ये कैमरामैन जूम कर देंगे, आप इसको खरीद सकते हैं। इसका जो परचेज लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। पढ़ेगा इंडिया की आप Website पर जाएंगे, वहां पे आपको ये किताब डिस्काउंट के साथ अवेलेबल है।
और इसको पढ़िए, खरीदिए और समझिए। मिलेंगे फिर किसी अगले podcast में किसी और गेस्ट के साथ। धन्यवाद सज्जन जी समय देने के लिए।
धन्यवाद।
नमस्कार।